बाजार है नई ऊंचाइयों पर शानदार तेजी के साथ आज होता हुआ कारोबार रिकॉर्ड बनने के बाद कुछ और मजबूती बनेगी या फिर आएगी मुनाफा वसूली। ढेर सारा एक्शन है खबरों का भी और साथ ही नतीजों का भी। ग्यारह आठ सौ के पार Nifty इस ऐतिहासिक स्तरों पर इस वक्त है बाजार। आखिरी डेढ़ घंटे का क्या होगा एक्शन और कैसे करें आप ट्रेड, इस पर होगा हमारा खास फोकस। Final Trade में आप सबका स्वागत है। नमस्कार, मैं हूं अनिल सिंघवी।
तो पहले 600, 600 के बाद 700, 700 के बाद 800, दो तीन दिन में बाजार ने अच्छी खासी गति वापस पकड़ ली है। हालांकि वो तेज़ी तो नहीं, लेकिन फिर भी इसको एक ज़ोरदार तेज़ी कहेंगे और आज की ऊंचाई बाजार की स्ट्रेंथ को, बाजार की पकड़ को, बाजार की ताकत को दिखाती हुई दिखे जब हम नए शिखर पर पहुंचे। खैर, इस बीच पहले हम पांच बड़ी बातों से कर रहे हैं कार्यक्रम की शुरुआत, फिर कार्यक्रम में आगे कैसे बढ़ेंगे ये आपके सामने सारी बातें रखेंगे और फिर मार्केट का एनालिसिस शुरू हो जाएगा। तो पहले पांच बड़ी बातें सर।
बिल्कुल, और रिकॉर्ड बनने का दिन है। Sensex और Nifty दोनों ने आज बनाया है नया रिकॉर्ड और बैंक Nifty अपने पुराने रिकॉर्ड से सिर्फ 100 अंक दूर है। जी हाँ, तीस हजार छह सौ अड़तालीस का रिकॉर्ड वो भी बहुत ज़्यादा दूर नहीं, और यही रहा तो बैंक Nifty भी जल्द अपना एक और नया रिकॉर्ड बनाएगा। लेकिन Nifty ने पुराना रिकॉर्ड बड़े आसानी से पार किया और नया रिकॉर्ड बनाया अभी, और Sensex ने भी वैसा ही किया है। प्राइवेट बैंकों के दम पर आज बैंक Nifty चार सौ अंक उछला है। फाइनेंशियल्स, ऑटो, एफएमसीजी, ये तमाम शेयर बड़े जोश में नजर आ रहे हैं। वहीं सरकारी बैंक और रियल एस्टेट शेयरों में थोड़ी बहुत कमजोरी, प्रॉफिट बुकिंग।
ठीक है, अब आपको बताते हैं हम में आगे, इस कार्यक्रम में आगे कैसे बढ़ने वाले शो में। तो सबसे पहले हम आपके सामने कुछ ट्रिगर रखेंगे। ये ट्रिगर बड़े इंपॉर्टेंट है, कुछ आज घटने वाले हैं, कुछ कल होंगे घटित, तो आप इसके लिए तैयार रहिएगा। कल हालांकि छुट्टी है, कल महावीर जयंती के कारण, लेकिन फिर भी बाजार के अंदर एक्शन पूरा है, बहुत सारा न्यूज़ फ्लो रहेगा, तो आप इसके लिए तैयार रहिएगा। नतीजे आएंगे, कमाई कराएंगे। हमारा एक सेगमेंट है जो कि दो बज के पंद्रह मिनट पर आपको देखने को मिलेगा। ढाई बजे के आसपास हम अनिल जी से जानेंगे कि Nifty और बैंक Nifty पे क्या रणनीति रखें, क्योंकि हम एक दिन की छुट्टी का जब खुलेंगे ना तो सीधा वीकली एक्सपायरी वाले दिन ही खुलेंगे। तो Nifty बैंक Nifty पे क्या करें जब हम रिकॉर्ड स्तरों पर भी हैं, एक ये बात होगी। इसके अलावा हमारे बहुत सारे सेगमेंट और भी हैं, जैसे मुनाफे का चुनाव है, मुनाफे का वर्ल्ड कप है, बैन से बेनिफिट है, ये सब कुछ पूरा एक्शन आपको इसी कार्यक्रम में मिलने वाला है। लेकिन आज की सबसे बड़ी खबर जेट एयरवेज, ये भी मत भूलिएगा, इसको लेकर भी हम इसी कार्यक्रम में और भी इसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। अगर हम मार्केट में ट्रिगर से पहले जेट वाले पे बात करें तो ज़्यादा ठीक नहीं?
जी बिल्कुल बिल्कुल। तो जेट के लिए बड़े एक्शन वाला दिन, और फाइनली जो हम कह रहे थे आज सुबह ही बात कर रहे थे कि जेट का क्लाइमैक्स नज़दीक है।
हम्म। अनिल जी, होगा क्या जेट का? असल में क्या ना कि बैठ के तो चल रही है, बैंकर्स ने सिर्फ 10 मिनट पहले ये बात रखी कि हम पूरे रिस्ट्रक्चरल प्लान के साथ तैयार हैं, हम बैकफुट पे नहीं आ रहे, हम कंपनी को चलाना चाहते हैं।
फिर खबर आई कि नरेश गोयल इसके अंदर पार्टिसिपेट नहीं कर रहे बोली के अंदर। फिर एक आई कि एक खबर आई कि नहीं इस टेम्परेरी इसको शट डाउन किया। पाँच मिनट में तीन अलग अलग खबरें आई हैं।
बिल्कुल।
कैसे ट्रस्ट करें, कैसे चले पता नहीं।
<laughs> ये ये चलेगा, ये हो गई। हर तरह के लोग अलग अलग बातें करेंगे अलग अलग खबरें करेंगे। एक्चुअली में सही क्या है किसी को पता नहीं, हम्म। क्योंकि सारी की सारी खबरें जो आ रही है सोर्स बेस आ रही है। ऐसा तो है नहीं कि बैंकर्स ने बाहर निकलकर प्रेस ब्रीफिंग की हो या कोई मीडिया स्टेटमेंट।
नहीं, अभी तो बैठक चल रही है सर।
हाँ, और बैठक भी चल रही है हम्म। और न किसी ने प्रेस ब्रीफिंग की है, न किसी ने मीडिया रिलीज़ किया है। तो देखिए, ये ऐसा मुद्दा है जिस पर बैंकर्स भी एक राय नहीं रख रहे हैं। अलग अलग तरह के इन्वेस्टर्स अलग अलग तरह से सोचते हैं। प्राइवेट इक्विटी इन्वेस्टर कुछ और सोचते हैं, जो एयरलाइंस वाले इन्वेस्टर्स जिन्हें एयरलाइंस चलाने में इंटरेस्ट है वो कुछ और सोच रहे हैं। हम्म। नरेश गोयल साहब और इतिहाद कुछ और सोच रहा है। तो बहुत सारी चीज़ें इफ़ और बट है। फाइनल डिसीजन क्या होगा किसी को पता नहीं। लेकिन मैं वही सुबह वाली बात पर कायम हूँ कि ये अपने क्लाइमैक्स की तरफ बढ़ रहा है। जो कुछ होना है अब जल्द होना है। इंटरनेशनल ऑपरेशंस तो बंद हो ही चुके थे, वो टेम्परेरी कहें या परमानेंट, वो हमारे ऊपर है कि हम उस किस तरह की लैंग्वेज का, मैं आप चाहें तो इसे कह सकते हैं कि अस्थायी तौर पर बंद है, चाहे ये भी कह सकते हैं कि स्थायी तौर पर ये सारे ऑपरेशन बंद है जब तक कि फिर से ना शुरू हो। बात तो वही है। तो सिंपल चीज़ है, परमानेंट बंद है जब तक शुरू ना हो। तो कुल मिलाकर अगर जेट ज़मीन पर हैं तो फिर इसका मतलब क्लियर कट है कि सरकार हो, एविएशन मिनिस्ट्री हो, जेट का मैनेजमेंट हो या फिर बैंकर्स हो, सबको अब यह है कि अब हमें इसका सोल्यूशन लेना ही पड़ेगा। ज़्यादा लंबे समय तक आप एयरलाइंस बंद नहीं रख पाएंगे। तो इसलिए मुझे लगता है कि अब सॉल्यूशन आने की तैयारी में, लेकिन वो सॉल्यूशन किस फॉर्म में होगा, आज हो जाएगा या तीन दिन बाद होगा या सात दिन बाद होगा, और किसके फेवर का होगा, ये हमें नहीं पता।
जब इस तरह के ऑपरेशंस टिपिकली बंद होते हैं, जो <clears throat> कंपनियां जूझ रही होती हैं, कितना मुश्किल होता है उनको वापस से रिवाइव करके वापस चला देना? अगर मान लो टेम्परेरी फेसिस से सारे ऑपरेशंस बंद कर दें
नहीं, नहीं, एक मिनट, उसमें वो उसमें आपको समझना है एक चीज़ पड़ेगी डिम्पी की, जेट की समस्या क्या है?
तो पैसे की समस्या सर।
पैसे की समस्या, तो पैसे की समस्या सबसे आसान समस्या है जो कि सॉल्व हो जाए।
नहीं, लेकिन बैंकर्स तो है, लेकिन फिर भी नहीं सुलझा पा रहे।
हाँ, पैसे की डाले कौन और किस भाव में और किस गारंटी पे? देखिए, अगर आप आज किसी एक बैंक के चेयरमैन हैं, ठीक है, आपने पैसे डाल दिए और कल को ये पैसे भी डूब गए, समझिए आपको जेट चलाने वाला कोई प्रॉपर मैनेजमेंट ना मिला, कोई प्रॉपर दावेदार नहीं आया, आपने पाँच सौ हज़ार करोड़ डाले, आपके रिटायरमेंट के बाद आकर आपसे सीबीआई पूछेगी भाई साहब आपने क्यों डाल दिए थे, आप क्या जवाब देंगे? तो बैंकर्स की लाइफ में कम थोड़ी इशू है, राइट? तो जो पैसा देने वाला है उसे भी उतना ही सोचना है जितना पैसा लेने वाला सोच रहा है कि मुझे तो चाहिए, लेकिन मैं दूं तो क्या बेसिस पर दूं। तो जो देने वाला वो भी काम पक्का करके देगा कि कल को अगर किसी वजह से कोई दावेदार ना आया, आया और उससे नहीं चली तो तो दिक्कतें बहुत है। लेकिन हाँ, जब इस तरह की कॉर्पोरेट्स में जहाँ बंद होने की नौबत आती है, दो तरह की समस्याएँ होती है। एक, जिसका मैनेजमेंट ख़राब है, फ्रॉड है या कुछ घोटाला किया है, उस तरह की कोई बात है, तब मामला अलग होता है।
हम्म।
और दूसरा ये कि एक फंड्स का मिसमैनेजमेंट है या पैसे की कमी है। जेट के केस में प्राइमा फेसी जो मैटर है वो पैसे की कमी का है।
हाँ, वो ये कहने कि ऑयल मार्केटिंग कंपनीज का हमको एक पैसा नहीं देना, हमने को एयरपोर्ट अथॉरिटीज़ का एक पैसा नहीं देना, वो जस का तस है। हमारा जो पैसा जो बकाया वो सिर्फ बैंकर्स के पास, बैंकर्स को ही देना
हाँ, बैंकर्स को देने के लिए पैसा नहीं है और ऑपरेशंस चलाने के लिए पैसा नहीं।
और ऑपरेशंस के लिए वर्किंग कैपिटल नहीं है।
तो इसलिए जब समस्या सिर्फ पैसे की हो, अगर सिर्फ पैसे की है तो जेट में तो वो आसान है सुलझाना, मुश्किल नहीं है। मुश्किल समस्याएं वो होती है जहाँ फ्रॉड हो, मैनेजमेंट बदमाश और हो और वो पैसा निकाल ले कंपनी से, उन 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 केसेस में आपको बहुत इन्वेस्टिगेशन करने होते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती है, उसे रिवाइव करना कंपनियों को ज़्यादा आसान होता है। जेट की समस्या वैसी नहीं है, जेट की समस्या पैसे की है और पैसे की समस्या अगर थोड़ी सी कैपिटल मिल जाए, कर जाए, अगर लेंडर्स बैंकर्स थोड़ा सेफ होकर आ जाएँ साथ में तो हो सकता है। तो मुझे नहीं लगता कि नहीं बचेगी जेट, जेट बचेगी।
एक सवाल और है, बस छोटा सा सवाल है, सरकार अपना रोल इसमें और क्या बढ़ा सकती है? अगर सरकार पे आ गई बात और सरकार को ही करना है, बैंकर्स का तो मुश्किल लग रहा है।
गलत वक्त गलत वक्त पर जेट मुश्किल में है। जिस वक्त जाहिर सी बात है कि सरकार का फोकस चुनाव पर है, लेकिन फिर भी मामला बड़ा है और इलेक्शन का वक्त है, सरकार अपनी तरफ से कोशिश करेगी बैंक्स को। सी प्रॉब्लम वही होती है। आज अगर समझिए,
असल में ना कल जेट एयरवेज की जो यूनियन है उन्होंने एक ट्वीट करके प्रधानमंत्री से कहा था कि आप बीस हज़ार लोगों की नौकरी बचा लीजिए, और ये सोशल मीडिया में बहुत बात भी थी।
बात सही है डिम्पी, एक चीज़ है, अगर समझिए आप बैंकर हैं और सरकार कहेगी भाई हम आपकी पूरी मदद करेंगे, सब कुछ करेंगे, और ये ठीक चुनाव के पहले हो, एज ए बैंकर आप कॉन्फिडेंट थोड़ी कि यही सरकार आएगी।
हम्म,
अगर इस सरकार के बोलने पे आपने मदद की, सरकार कोई और आई तो हिंदुस्तान में समस्याएं कम थोड़ी है, ये भी तो दिक्कत है।
हम्म, हम्म,
और दूसरी सरकार अगर कोई आ जाए रोके कि भाई आपने किसके बोलने पे कर दिया, तो ये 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 वक्त गलत चल रहा है जेट के लिए और गलत वक्त पर ये समस्या, अगर ये चुनाव वाला माहौल नहीं होता तो समस्या सुलझ जाती है और आसानी से जल्दी सुलझ जाती, लेकिन अब भी सुलझ जाएगी।
हम्म, हम्म।
मेरा ऐसा मानना है कि दिक्कत नहीं आनी चाहिए, कहीं न कहीं कोई न कोई सोल्यूशन निकलेगा ज़रूर जेट के लिए।
ठीक है, उम्मीद करते हैं सोल्यूशन भी निकले और ये समस्या भी सुलझे जेट की, जो सिर्फ सिर्फ अगर पैसे की कमी की बात है तो शायद लगता भी कि सुलझ जाएगी। खैर इस पर हम और भी चर्चा करेंगे, लेकिन बाजार जोरदार तेजी के साथ चल रहा है, 115 अंक ऊपर है। ट्रिगर्स जानते हैं, मानसी आपको बताने के लिए है, मानसी बताएं।
जी बिल्कुल डिम्पी, विप्रो के लिए आज का दिन बड़ा है क्योंकि बायबैक को लेकर कंपनी की बोर्ड बैठक होगी और साथ ही नतीजे आज आने वाले हैं और इस बीच कंपनी के IT systems में गड़बड़ की भी खबरें आ चुकी हैं। इसका असर स्टॉक पर बिल्कुल देखने को मिल रहा है। अब नतीजे कैसे आते हैं और उसका एक रिएक्शन क्या देखने को मिलता है, देखना बेहद अहम होगा। साथ ही माइंडट्री के लिए काउंटर ऑफर लाने का आखिरी दिन है आज और साथ ही आरकॉम की सब्सिडरी are Infratel के खिलाफ में सुनवाई होने जा रही है, तो ये भी एक अहम खबर है। बात करते हैं कल की। कल महावीर जयंती है तो बाजार तो बंद रहेंगे, लेकिन एफएनओ स्पेस में माइंडट्री के नतीजे आते हुए दिखेंगे और कैश में क्रिस्टल और टाटा स्टील बीएसएल के नतीजे आते हुए दिखेंगे। तो ये तमाम नतीजे हैं जिन पर फोकस रहेगा। और गुरुवार की बात कर लेते हैं, जब एक दिन की छुट्टी के बाद बाजार खुलेंगे तो सबसे पहले तो लोकसभा के चुनाव के दूसरे चरण के, के मतदान की शुरुआत होगी और तेरह राज्यों में सत्तानवे सीटों पर मतदान किया जाएगा। तो लोकसभा चुनाव एक बड़ा इवेंट है गुरुवार अठारह April को लेकर। साथ ही नतीजों की अगर बात करें, Nifty में रिलायंस इंडस्ट्रीज के नतीजे आते हुए दिखेंगे। एफएनओ स्पेस में आरबीएल बैंक और डीसीबी बैंक जैसी कंपनियां अपने नतीजे पेश करेंगी और कैश सेगमेंट में भी कुछ कंपनियां आईसीआईसीआई लोम्बार्ड, जय भारत, मारुति जैसी कंपनियों के नतीजे आएंगे। और इसके अलावा बलरामपुर चीनी, इस कंपनी की बायबैक की रिकॉर्ड डेट अठारह April है, तो इस खबर पर भी नजर रखनी चाहिए।
<clears throat> काफ़ी सारा न्यूज़ फ्लो है <clears throat> जो कि छुट्टी के दौरान भी रहेगा। जब बाजार खुलेगा बृहस्पतिवार को तब भी आपको एक्शन देखने को मिलेगा। तो नंबर्स के लिए भी तैयार रहिएगा। रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के नंबर भी बृहस्पतिवार को ही हैं, तो इसके लिए भी आप थोड़ा सा तैयार रहिएगा। खैर आगे बढ़ रहे हैं, तीन मेहमान इस बीच मेरे साथ जुड़ चुके हैं। राकेश बंसल जी हमारे साथ दिल्ली से हैं, कुणाल जी हमारे साथ दिल्ली से हैं, राजेश पलविया हमारे साथ मुंबई स्टूडियो से जुड़ चुके हैं। उन सबसे बातचीत करते हैं। आप सबका स्वागत कार्यक्रम में। और सिद्धार्थ सेडानी भी थोड़ी देर में मेरे साथ जुड़ जाएंगे। आज सिद्धार्थ आने वाले हैं, उससे पहले आज एल एन टी अच्छा चल रहा है आज मैं, और मार्केट भी अच्छा चल रहा है।
हम्म और मार्केट भी, जिस दिन एयर स्ट्राइक उस दिन से सिद्धार्थ जी बड़े सबसे ज़्यादा बुलिश होकर मार्केट पर तेज़ी में आए थे और अभी तक बुलिश बने हुए। पहले तो आप सबको रिकॉर्ड हाइज बनने की बहुत बहुत बधाई।
हाँ।
हमारे कुणाल जी, राकेश जी और राजेश जी, आपको Nifty ने भी बनाया है और Sensex ने भी बनाया है और शायद बैंक Nifty भी बनाने की तरफ आगे बढ़ता हुआ नजर आए। तो बहुत ही बेहतरीन तेज़ी होती हुई दिखी है, इसमें कोई डाउट नहीं। तो शानदार खरीदारी होती हुई दिख रही है। आ, पहले राकेश जी, सुबह सुबह आज आपने Nifty खरीदारी करने की राय दी थी <coughs> चार्ट कॉर्नर में, टारगेट्स के कितना नज़दीक पहुंचा बताएं?
नहीं अनिल जी, अभी तो शुरुआत हुई है। यहाँ पर 840, 845 का पहला टार 870 का Final Trade था। एक इमीडिएट टारगेट हमने 11 815 का पहला टारगेट दिया था अनिल जी। Nifty के अंदर पहला टारगेट हमने 11 815 का दिया था और वहां से थोड़ा सा दूर है ये। बट अनिल जी, इसके साथ साथ देखिए, आज हमने इंडसइंड बैंक में भी एक खरीदारी की राय दी थी 10 की कमाई में, और वो स्टॉक भी चौके छक्के लगा रहा है। इंडसइंड बैंक ने भी जिन स्तरों पर रिकमेंडेशन दी थी वहां से काफी ऊपर है। एंड अनिल जी, वक्त अच्छा चल रहा है।
तिहत्तर में दी थी आपने रिकमेंडेशन।
अभी आप देखें जब से आपने IndusInd bank Anil ji आज सुबह,
ए, मैं बता दूं आपको one seven सेवन थ्री, सत्रह सौ तिहत्तर रुपये।
बिल्कुल अनिल जी,
हाँ, अब क्या करना है ये बताओ।
अनिल जी होल्ड करना है, रैली को राइड करना चाहिए। Nifty में ब्रेकआउट हुआ है और अभी तो शुरुआत हुई है, नई टेरिटरी में गया है, तो एटलीस्ट थर्सडे को तो ये रैली जो है कंटिन्यू रहेगी। इसके साथ साथ Anil ji, ACC, IndiGo, ITC, TCS, Kotak Mahindra bank, टीवीएस मोटर्स अनिल जी सब script back to back rock कर रही हैं। जब से आपने वो एक स्टाइलिश सा चश्मा पहना है तब से तो हमारी स्क्रिप्ट बिल्कुल रॉक कर रही हैं बैक टू बैक।
<laughs> और ये चश्मा आज मैं पहनने के लिए तैयार नहीं था तो डिम्पी ने पहना दिया। वैसे आज मैं लेके बैठा हूँ, अगर ज़रूरत पड़ेगी तो क्लोजिंग वाले शो में फिर आगे वापस पहन लूँगा। लेकिन अभी है ना ये सब इतनी सारी आप जो लंबी लिस्ट बता रहे हैं बंसल जी, इसके बजाय शॉर्ट में कर दे, कोई एक आधा अगर हासिल ना हुआ टारगेट तो वही बता दे। लेकिन ये एक थोड़ी है ना चीटिंग टाइप हो रहा है मामला। जो दस की कमाई में ये बंसल जी बोले तो ये थे कि इन्वेस्टमेंट के लिए थोड़ा लंबा रखिए, बड़े बड़े टारगेट हैं, थोड़ा लंबे समय के लिए इंडसइंड बैंक दे रहे हैं। तो ये तो कुछ ही घंट, हाँ इंट्राडे में कुछ ही घंटों में कुणाल जी ये इतना फास्ट हो जाएगा तो कैसे पता चलेगा व्यूअर को कि इतना जल्दी टारगेट आने वाला है?
इंट्राडे में हो जा रहा काम।
नहीं अनिल जी देखिए, आमतौर पर 10 की कमाई में हम मध्यम अवधि के निवेश सुझाते हैं, लेकिन आज हमने एक एक्सेप्शन किया था।
हाँ।
सवेरे हमने इसको स्पष्ट भी किया था कि हम फ्यूचर एंड ऑप्शंस का शेयर चुन रहे हैं, क्योंकि जिस तरह का मार्केट में मोमेंटम है अभी तुरंत कमाई आने आनी चाहिए। और इंडसइंड बैंक में उस समय ब्रेकआउट बिल्कुल शुरू हुआ था और आज इंट्राडे में आप देखिए तो लगभग चार परसेंट की तेजी आपको इंडसइंड बैंक में देखने को मिलेगी। और अभी भी इसको अगर निवेश के लिए रखा जाए तो मुझे लगता है इंडसइंड बैंक जो है वो आउट परफॉर्म करेगा। जिनके पास है और थोड़ा सा पेशेंस रख सकते हैं, होल्ड करें, मुनाफे को बर्दाश्त करें और ऊपर के लेवल्स देखने को मिलेंगे।
ओके, तो ये है राय आपके लिए इंडसइंड बैंक पर।
सर एक शब्द का ना चयन सर ने गलत किया, मुनाफे को बर्दाश्त नहीं करना बल्कि मुनाफे को एंजॉय करना है।
हाँ, एंजॉय करना है, एंजॉय,
हाँ
डिप्पी जी, डिप्पी जी क्या है सबसे मुश्किल काम, नहीं नहीं डिप्पी जी क्या है दुनिया में सबसे मुश्किल काम,
ये एंजॉय करने का वक्त है कल। हाँ हाँ हाँ,
हाँ,
पूरे विश्व में सबसे मुश्किल काम है मुनाफे को बर्दाश्त करना।
कौन सा, क्या बात कर रहे हैं?
क्योंकि देखिए मुनाफा होता है और आपसे रहा नहीं जाता, आपका मन करता है कि तुरंत मुनाफे को भोग लें, तो लोग छोटे-छोटे मुनाफे लेते हैं, नुकसान बड़े-बड़े देते हैं।
हाँ हाँ
अगर मुनाफा बर्दाश्त करना आ जाए तो अनिल जी पैसा कमाने से कोई धरती की ताकत आपको रोक नहीं सकती।
हाँ,
अरे वाह, आज तो <clears throat> लाइन ऑफ द डे है ये, बहुत ज़बरदस्त वाला।
अच्छा, ये तो बड़ा खतरनाक वाला ज्ञान निकला एकदम कुणाल जी का, एकदम अंदर से निकला ऐसा लग रहा है।
हाँ
और कुछ ना कुछ बड़े, कुछ ना कुछ बड़े अनुभव के बाद निकला।
कुणाल जी का ये टीचर वाला ज्ञान है।
नहीं, ये खाली किताब का पढ़ के निकला हुआ ज्ञान नहीं है।
नहीं अनिल जी, नहीं अनिल जी बिल्कुल आपने सही फरमाया।
हाँ।
देखिए इतने सालों के ट्रेडिंग और ट्रेडर्स को देखने का जो मेरा निचोड़ है वो ये है कि जो बड़े ट्रेडर हैं उनमें एक क्षमता होती है मुनाफे को बर्दाश्त करने की।
हम्म
इसको मैं प्रॉफिट एपेटाइट कहता हूं अंग्रेजी में, और हिंदी में आप कह लें कि प्रॉफिट को पचाने की पाचन शक्ति।
हम्म हम्म हाजमा चुस्त दुरुस्त रखिए, तभी आप ज़्यादा खा पाएंगे, ढेर सारा खा पाएंगे, उसे पचा भी पाएंगे, और जब पचा लेंगे तो वो आपको आपके अंदर ऊर्जा और शक्ति का संचार करेगा, है ना।
हम्म संचार कर।
तो ये है आपकी आज की पूरी जद्दोजहद जो आज अपने अनुभव को कुणाल जी ने इन शब्दों में ढाला है। आइए खबरों वाले शेयरों पर करते हैं फोकस। देवांशी हमारे साथ बताने के लिए कौन से stocks आज सुबह से रहे एक्शन में और वो भी किन खबरों के दम पर, बताएं देवांशी।
बिल्कुल, आज सूची थोड़ी सी छोटी है। सबसे पहले तो विप्रो का काउंटर यहाँ पे आप उस पर फोकस कीजिए। कुछ कर्मचारियों के अकाउंट में यहाँ पे गड़बड़ी मिली हुई मिलती हुई दिखी थी और नेटवर्क में कुछ असामान्य गतिविधि की शिकायत भी होती हुई दिखी थी और खातों में जो गड़बड़ियां हुई है उसकी जांच अब शुरू हो चुकी है। लेकिन उसके बाद हमने देखा विप्रो में आज करीब ढाई परसेंट की गिरावट देखने को मिली थी। याद रहे कि आज उसके नतीजे भी हैं और बोर्ड की बैठक भी अब देखना रहा इसके बाद कोई क्लैरिफिकेशंस आते हैं कि नहीं। साथ ही आज रैमको सिस्टम्स भी यहाँ पे फोकस में है। आपको है केवर्टन हेलीकॉप्टर्स, यहाँ से कंपनी को एविएशन में मेंटेनेंस इंजीनियरिंग से एक बड़ा ऑर्डर मिलता हुआ दिखा था। उसके बाद ये थोड़ा सा ग्रीन सेक्टर पर बात कर लेते हैं। आज सबसे ज़्यादा पीसी यहाँ पे बहुत ज़्यादा तेज़ी देखने को मिली है। दो ब्लॉक डील्स हुई थी। सबसे पहले जो ब्लॉक डील्स हुई थी वो करीब 40 लाख shares की हुई थी 134 से लेके 139 रुपीस के बीच में, और जो दूसरी ब्लॉक डील हुई है वो 143 रुपीस प्रति शेयर पे हुई है और वो करीब 13 लाख शेयर की हुई है। साथ ही आज एसबीआई में भी 10 लाख शेयरों की ब्लॉक डील हुई थी, तेरह तीन सौ सोलह रुपये प्रति शेयर पर यह ब्लॉक डील आती हुई दिखी थी। सेल में और टाटा पावर में भी ये ब्लॉक डील्स हुई थी, दोनों में 10 लाख की ब्लॉक डील हुई है। सेल में fifty one, fifty eight rupees प्रति शेयर प्राइस पर और टाटा पावर में करीब 71 रुपीस प्रति शेयर पर ये ब्लॉक डील हुई है और दोनों जो काउंटर्स है वो ग्रीन साइड ट्रेड करते हुए दिख रहे हैं।
हम्म, तो ढेर सारे ब्लॉक्स, ढेर सारे एक्शन, ढेर सारा एक्शन पूरी तरह से आज stocks में देखने को मिल रहा है। इस बीच जेट को लेकर एक बड़ी खबर आती हुई दिख रही है। लेनदार जो है वो कंपनी को एनसीएलटी में ले जाने में इंटरेस्टेड नहीं है और जल्दी ही पैसा मिल सकता है।
नहीं है। हाँ
आएगा, हंड्रेड परसेंट आएगा।
सर, एनसीएलटी में नहीं ले जाने का मतलब है कि इसको खुद ही सारा सेटल करेंगे।
करेक्ट,
ये एनसीएलटी में जाएगा तो बैंकर्स को जो हेयर कट लगेगा, ये जाना होता तो दो महीने पहले ही चला जाता। इतनी जद्दोजहद करने के बाद कम से कम एनसीएलटी वाली बात तो नहीं आनी चाहिए। और एक और पुख्ता हुई है, और ये सरकारी सारे सूत्र है, असल में सरकारी सूत्र का मैं आपको मतलब बता दूं, वहाँ पे आज देश के कंसोर्शियम बैठा बैंक्स का, उसमें एसबीआई के रिप्रेजेंटेटिव है, पीएनबी के एमडी हैं बाकायदा उसके अंदर बैठे हुए। इस सारी की सारी खबरें उसी बैठक से निकल के आ रही है। इसमें ये बात तय है कि एनसीएलटी के अंदर नहीं लेके जाएगा, तो लेंडर्स की ओर से ही, असल में लेके लेंडर्स को ही एनसीएलटी में लेके जाना चाहिए। जब वही कह रहे हैं कि एनसीएलटी के अंदर हम नहीं लेके जाना चाहते, फिर तो और बड़ी बात है।
सही बात,
एनसीएलटी में सर पैसा जिसको देना वही लेके जाएगा ना, जो कंप्लेंट करने वाला वही एनसीएलटी के अंदर लेके जाएगा।
एब्सोल्युटली, हाँ, हम्म
वो कह रहे हैं कि हम एनसीएलटी में लेके ही नहीं जाना चाहते, हम इस एयरलाइंस को चलाना चाहते हैं, हम फंडिंग कर सकते हैं। और थोड़ी देर पहले ही जेट को लेकर जो बयान आया था पीएनबी के एमडी का था कि अभी तक हमने कोई अंतिम फैसला नहीं लिया है, हम बातचीत कर रहे हैं, हो सकता है बात गलत भी हो जाए कि हम उसको टेम्परेरी शटडाउन करना चाहें या नहीं करना चाहें।
हम्म
आज ही फंडिंग 1550 करोड़ रुपए की डाल दें तो कम से कम 10 दिन के लिए और एयरलाइंस आपकी चलाई जा सकती है, क्योंकि वर्किंग कैपिटल के हिसाब से आज आखिरी दिन है इनके पास जो थोड़ा बहुत पैसा बचा भी हुआ है। तो ये इंपॉर्टेंट बयान है कि लेंडर्स खुद कह रहे हैं कि हम एनसीएलटी के अंदर इसको लेके जाने का हमारा कोई विचार नहीं।
बिल्कुल। तो ये एक बड़ी खबर आती हुई दिख रही है और जेट के लिए राहत की खबर है। अगर ऐसा है तो इसी वजह से आप देखिए स्टॉक गोते लगा रहा है, ऊपर आ रहा है, नीचे जा रहा है, वॉलेटाइल हो रहा है। आज का आप हाई लो देखिए, दोनों कैश और फ्यूचर दोनों एक साथ देखिए जेट के, आपको अंदाजा लग जाएगा। पहले मैं कैश के लेवल बताऊं।
सर एक ट्रेडर और इन्वेस्टर वाला सवाल पूछूं, जो कुछ भी हो रहा है, अच्छा हो रहा है बुरा हो रहा है, सब कुछ इस भाव में एडजस्ट हो रहा है या फिर एडजस्ट होना बाकी है?
हाँ हाँ पूछिए।
ये 10-10 परसेंट का जो एक स्विंग अभी आज देखा, ये ऐसा होगा वापस या फिर नहीं होगा?
नहीं नहीं, देखिए एक चीज़ तो बराबर है कि अगर जेट के ऑपरेशन अस्थायी तौर पर बंद हो रहे हैं और उसकी वजह से स्टॉक 20 परसेंट गिरा है, ये एकदम गलत है, ये एकदम गलत है। इसमें कोई नई बात है नहीं। इंटरनेशनल ऑपरेशन तो पहले से आपके गिरे, छः विमान चल रहे हैं। अब आपके खाली छः के लिए वेट करते हैं कि छः जब ये छः विमान की भी खबर आ जाएगी ये बंद हो गए तो पूरे हंड्रेड परसेंट।
सात विमान
तो इसमें ऐसा क्या है जो 120 30 जो भी जितने भी विमान है उसमें से छः उड़ रहे थे, उसमें भी आपको लग रहा है कि एयरलाइंस चल रही है।
हम्म।
तो ये तो मार्केट का नी जर्क रिएक्शन, खबर पढ़ के नी जर्क रिएक्शन, और मीडिया में हमेशा सनसनीखेज खबरें आती है, इसलिए 20 परसेंट गया। अगर इसी खबर पे मार्केट को रिएक्शन देना कल ही दे देते, आज सुबह दे देते, इंतजार क्या था फ्लैश होने का? भाई इंटरनेशनल आपके बंद है, घरेलू में छः छः सात विमान उड़ रहे हैं, पाँच सात कुल ही उड़ रहे हैं, तो ये बंद जैसे ही है ना भाई, इसमें बंद में और नया क्या बंद है अभी उसमें, तो इसलिए वो रिएक्शन है।
तो कुल ही छः भी उड़ रहे हैं सर।
दूसरा सवाल आपका कि क्या हर एक खबर प्राइस में खबर क्या यही पता नहीं ना।
नहीं, जैसे अभी आ रही है, जैसे अभी थोड़ी देर पहले आया कि एनसीएलटी में नहीं लेके जाएँगे, उससे पहले आया कि हाँ ये अच्छी खबर आई, उससे पहले आया कि टेम्परेरी शटडाउन होगा, जैसे आप कह रहे हैं कि मार्केट है ना, मार्केट ने इमीडिएट रिएक्शन दे दिया उस पर, तो इस तरह का जैसी कोई खबर आएगी तो सारा का सारा भाव के अंदर है या फिर इस तरह के दस परसेंट के लिए तैयार रहिए आप, कभी भी होगा?
हम्म हम्म ये अच्छी खबर है। हम्म टेम्परेचर डाउन तो बेवकूफ़ी है। हाँ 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 नहीं, ये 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 ऊपर नीचे ये ऊपर नीचे होता रहेगा। और इसको ट्रेड करने का सिंपल तरीका ये, जब तेज़ गिरावट आए तब लेना है, जब तेज़ उछाल आए बेचना है। इसको वही दो सौ दो सौ बीस रुपये की रेंज में इसको सपोर्ट है, दो सौ साठ सत्तर अस्सी जाते ही यहाँ पर रुक जाता है। इसी सत्तर अस्सी रुपये की रेंज को इसको ट्रेड करना है। देखो हाँ हाँ ये ये 200 के नीचे बहुत कम चांस है कि 200 के नीचे जाए और बहुत कम चांस है कि 300 को पार करेगा, 280 300 को पार करेगा, ये करेगा ही नहीं।
कैसी भी खबरें हैं फिलहाल अभी।
तो इस रेंज में ये झूलता रहेगा ऊपर नीचे खबरों के दम पर। कुछ ना कुछ तो ऐसा है। देखिए तभी तो है ना, आप एक चीज़ समझिए कि वायदा कारोबार के बैंड में बना हुआ है, बाहर निकलता ही नहीं, ठीक है। जो कुछ ट्रेड होता है ऊपर नीचे होता है वो खाली इंटरडे वाले करके रुक जाते हैं, जिनकी <laughs> पोजीशन है वो तो बना के रखी है रखी है, वो छोड़ते भी नहीं ना, तेजी में छोड़ते ना मंदी में। दूसरी बात, कितना पॉइंट डिस्काउंट पे आप देखिए, 236 वाला 221, 15 पॉइंट अभी भी डिस्काउंट पे, तो कोई तो शॉर्ट करके बैठा है, है ना। तो अगर फ्यूचर डिस्काउंट पे चल रहा है, इसका मतलब ये है कि किसी को तो ये पता है कि जेट की जब भी डील होगी, अगर जेट बच भी गया तो इस भाव में नहीं बचेगा, वो इससे नीचे के भाव में बचेगा, या फिर वो ये मान के चल रहा है कि बचेगा नहीं। तो शॉर्ट सेलर भी तो उतना ही मजबूत है, जो पंद्रह रुपये नीचे भी बेचकर बैठा हुआ है, उसको डर नहीं लग रहा है।
हम्म
तो कुल मिलाकर सिंपल चीज़ है, कन्विक्शन लेवल पूरा है कि जेट बचेगी, लेकिन इस भाव में नहीं बचेगी, भाव इसका नीचे होने वाला है। अगर डील होगी, कोई भी आएगा दावेदार तो मार्केट प्राइस से नीचे आएगा, ये बात पक्की है, ये मान के आपको चलना है।
ठीक है, जैसे जैसे और कुछ खबरें आएंगी जेट को लेकर हम आपके सामने बात रखेंगे। इस बीच एक और शेयर पे मेरी नज़र गई, वो है डीसीबी। कल ये एकाएक शेयर टूट गया था। इसी कार्यक्रम में हम डिस्कस कर रहे थे कि कल इसमें सैंतीस परसेंट का ओपन इंटरेस्ट बना था, सवा बारह बजे के आसपास एक झटका इसको लगा, ये चार परसेंट नीचे था, आज ये ठीक चार परसेंट ऊपर है, जहां से टूटा वहीं पे वापस पहुंच गया। इसके नंबर भी आने, तो ठीक नंबर से पहले कुणाल जी, ये डीसीबी के अंदर जो चार चार परसेंट के स्विंग आया ऊपर नीचे के, इस शेयर को डिस्टर्ब कर गए हैं क्या? क्या दिख रहा है आपको चार्ट्स पे?
देखिए चार्ट पर अगर आप देखें डिम्पी, तो मुझे एक सौ छियानवे के आसपास एक बड़ा सपोर्ट नजर आता है और आप देखिए कि कल भी अगर आप देखें तो 196 के आसपास से ही काउंटर वापस से ऊपर गया है। आज जब तक 205 के लेवल को भी पार नहीं करता, मुझे नहीं लगता खरीदारी का कोई केस बनता है। तो ऐसा कोई बाय का सिग्नल आज की इस तेजी में नहीं जनरेट हुआ है और ना ही कल की उस गिरावट में कोई सेल का सिग्नल जनरेट हुआ। तो मुझे लगता है कि अगर 195 के नीचे अब जाएगा तब बिकवाली की जानी चाहिए और 205 के ऊपर जाएगा तब इसमें खरीदारी करनी चाहिए, अन्यथा एक बार के लिए बाहर रहें, खबरों को प्ले आउट होने दें, बेहतर रहेगा।
ओके, और इस बीच एक बिगुल बजाने की जरूरत है और वो है बिगुल B T S double T का, B T S T T, और बिगुल है कुणाल जी के लिए। आज की सेकंड इनिंग की शुरुआत की है कुणाल जी ने बिगुल के साथ B T S T T का। कुणाल जी बताइए, कुछ बेचेंगे तो है नहीं आप, कुछ ना कुछ खरीदेंगे ही पक्का, लेकिन खरीदेंगे क्या?
अरे जी, खरीदना है एक काउंटर जो कि राकेश जी के दिल के बहुत करीब है और काउंटर है पीवीआर, जिसका नियमित इसके उत्पादों का इस्तेमाल राकेश जी करते हैं। यहाँ पर एक ब्रेकआउट चार्ट पर आते हुए नजर आ रहा है। पीवीआर वैसे आउट परफॉर्मिंग स्टॉक है, लगातार बाजार के बनिस्बत इसका प्रदर्शन बेहतर रहा है और ये अपने लाइफ टाइम हाई के आसपास अभी ट्रेड कर रहा है। एक फ्रेश ब्रेकआउट चार्ट पर आता हुआ नजर आ रहा है और मुझे लगता है कि पीवीआर में एक बड़ी तेजी बनेगी जिस तरह का ब्रेकआउट अभी आया है सत्रह सौ के ऊपर। इस काउंटर के लिए जो पहला टारगेट है वो सत्रह सौ पैंसठ रुपए का और दूसरा एम्बिशियस टारगेट सत्रह सौ नब्बे रुपए का है। तो यहां से काफी बड़े एम्बिशियस टारगेट्स के लिए बाय करना है पीवीआर। स्टॉप लॉस सत्रह सौ पांच रुपए पर रखें और पीवीआर को इन स्तरों पर बाय करें। सभी लेवल्स मैंने जो दिए हैं वो फ्यूचर्स के।
ठीक है, <clears throat> सभी लेवल्स फ्यूचर्स के।
हम्म, लंबा वीकेंड है एक तरह से, हाँ। तो क्या बंसल जी कोई बड़ी फिल्म रिलीज हो रही है जिसमें बहुत सारे पैसे देकर आप महंगी वाली टिकट खरीदने जाएंगे, खरीद के पिक्चर देखने जाएंगे सर?
नहीं अनिल जी, एक बड़े बैनर की मूवी तो रिलीज हो रही है, बट बहुत ज़्यादा पैसे नहीं अनिल जी, काफ़ी ज़्यादा शायद टिकटें मैं बुक करूंगा उसकी, तो वो मूवी शायद मेरे को लग रहा है इस वीकेंड रिलीज हो रही है।
कोई डिम्पी जी की रिलीज हो रही है क्या पिक्चर? <laughs> बताओ बताओ, कलंक की बात कर रहे हो आप?
नहीं अनिल जी, डिम्पी जी की नहीं, एक हाँ कलंक की बात कर रहा हूँ अनिल जी।
हाँ, नाम याद नहीं आ रहा, मुझे मालूम था आपको नाम याद नहीं आ रहा, ऐसा नहीं कि आप सस्पेंस बना रहे थे।
नहीं अनिल जी, मुझे तो नाम नहीं अनिल जी, मुझे तो नाम याद है, मैं रोज एलेक्स की हेल्प लेके सुबह मॉर्निंग वॉक पे इस मूवी के गाने भी सुनता हूँ।
अच्छा <laughs> क्या बात है। तो चलिए, तो कलंक ये बड़ी मल्टी स्टारर पिक्चर रिलीज हो रही है जो बंसल जी देखने जाएंगे। ओके, पीवीआर में जा रहे हैं ना बंसल जी आप?
हाँ Anil ji, I only watch movies in PVR, क्योंकि बाकी जो सिनेमा घर हैं वो कंपेरेटिवली महंगे हैं एज कंपेयर टू पीवीआर।
हैं?
ना, ये बात तो ये बात सही नहीं है।
कुछ हजम नहीं हुई।
पीवीआर से महंगे हैं दूसरे।
नहीं अनिल जी, दिल्ली में तो ऐसा ही है। नहीं।
अच्छा, पता नहीं भाई, दिल्ली वालों से एक बार जरा मैं पूछना पड़ेगा। मुझे तो पीवीआर ज़्यादा महंगा लगता है टिकट।
पता नहीं सर, मेरे से मत पूछे, मेरे को इसके बारे में बिल्कुल नहीं पता, क्योंकि मैंने जो लास्ट मूवी हॉल में देखी थी वो दिल्ली छः देखी थी आज से दस साल पहले।
अच्छा। डिम्पी जी, इनडायरेक्टली डिम्पी, इनडायरेक्टली डिम्पी ये कह रहे हैं सर ये आपका राकेश जी का बीच का मामला है, आप दोनों निपटिए, मुझे बीच में मत लाइए।
हाँ।
<laughs> चलिए तो चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़कर पहुंचते एक और स्टॉक की तरफ जहां पर एक्शन भरपूर होता हुआ दिख रहा है, लेकिन एक्शन भरपूर होते होते एकदम से रुक गया है, बिल्कुल कुछ नहीं हो रहा, और वो है ग्लोबल वेक्ट्रा। आशु जी को मैं मिस तो कर रहा हूँ जो, क्योंकि आशु जी ने बार बार वो गड़ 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 की आवाज़ सुन सुन के ग्लोबल वेक्ट्रा में जो एक्शन देखा है, एक सौ पंद्रह रुपये चालीस पैसे पर आकर एक्शन रुक गया।
सर्किट
रुक ही इसलिए गया क्योंकि आज लगातार दूसरा ट्रेडिंग सेशन है जब ये बीस परसेंट के सर्किट पे मुनाफे का चुनाव, ये, ये इसमें था स्टॉक,
मुनाफे को चुनाव सर इसी में था सर, ये हमने कल ही दिया था और कल भी बीस परसेंट के सर्किट पर था, आज भी बीस परसेंट के सर्किट पे है ये शेयर।
क्या बात है। तो टर्न अराउंड वाली बड़ी स्टोरी है और आपको बाकायदा फाइनेंशियल डेटा के साथ बताया गया था कि किस तरह से इस कंपनी का मुनाफा तिमाही दर तिमाही बढ़ता हुआ नजर आ रहा है और किस तरह चुनाव के वक्त में जबरदस्त मुनाफा बढ़ेगा।
सर इसके लिए टर्न अराउंड वाली स्टोरी है।
और बंसल जी नहीं, माफ कीजिएगा, कुणाल जी ने फुल सपोर्ट देते हुए कहा था कि खरीद लीजिए, इन चिंता मत कीजिए बड़े बड़े टारगेट के लिए। कुणाल जी एक बार फिर से वक्त आई है कि आप अपने टारगेट और स्टॉप लॉस को रिवाइज कर दें।
अनिल जी, टारगेट देने से पहले मैं हृदय से बधाई देना चाहता हूं डिम्पी जी को, जिन्होंने मतलब इस काउंटर को बिल्कुल सही समय पर पहचाना। और आमतौर पर तो डिम्पी जी हमें बधाई देते हैं, आज डिम्पी जी को बधाई देने का बहुत मन कर रहा है क्योंकि ग्लोबल वेक्टर आमतौर पर हमारे रडार पर रहता नहीं है, बिल्कुल रडार पर नहीं रहता है एकदम।
बिल्कुल बनता है,
ये इनकी अपनी खुद की खोज है। और इस काउंटर में जो तेजी आई है वाकई में मतलब मुझे बिल्कुल उम्मीद नहीं थी कि इस तरह की तेजी, मुझे 110 तक का मूव लग रहा था, लेकिन जो तेजी आई वो वाकई में बहुत बड़ी है। और मुझे लगता है कि अब तेजी एक्सटेंड करेगी, जिस तरह का मोमेंटम आज है, आज भी सर्किट पे ट्रेड हो रहा है, मुझे लगता है कि 135, 140 के लेवल्स भी यहाँ पर आते हुए दिख सकते हैं। जिन्होंने खरीदा है उनको बिल्कुल अब स्टॉप लॉस जो है बहुत टाइट रखना चाहिए, जिससे मुनाफा हाथ से ना निकल जाए। एक सौ नौ रुपए पर स्टॉप लॉस रखें और ऊपर की ओर मुझे लगता है 125, 126 का लेवल्स आए तो मुनाफा बांधने की सोचें।
ठीक है, तो ग्लोबल वेक्ट्रा पे आपको राय भी मिली है और आज शेयर ने फिर से बीस परसेंट की एक तेज़ी दिखा के प्रूव किया है कि शेयर के अंदर काफ़ी दम है। ये सिर्फ बात बताने तक की नहीं है, बल्कि शेयर में काफ़ी दम है। इस बीच जेट की आप बात कर रहे थे ना, जिस लेवल पे आप बता रहे थे वहाँ से दस रुपये जेट और ऊपर आ गया, दो सौ चवालीस, दो सौ पैंतालीस, दो सौ सैंतालीस।
चलेगा वो हंड्रेड परसेंट, बिल्कुल बिल्कुल बंद नहीं होगा जेट, ये बात समझ लीजिए। जिस तरह से मामला बन रहा है ना, और ये वॉलेटाइल रहेगा भी। देखिए ऊपर जाएगा प्रॉफिट बुकिंग आई, आप देख लीजिए इसको दो सौ साठ सत्तर पे आते ही कोई कोई बेचने आ जाता है, दो सौ बीस पच्चीस तक आते ही कोई कोई खरीदने आ जाता है। तो इस रेंज में किसी को तो पता है कि कुछ ना कुछ काम ऐसा हो रहा है जो इस रेंज के हिसाब से ये भाव ठीक बनता है। अब खबरों के दम पर ऊपर नीचे तो होगा ही। हम्म।
खैर, इस बीच हम आपको न केवल खबरें बता रहे हैं बल्कि चुनाव के एंगल से सारे shares आपके सामने रखे हैं, बल्कि नतीजे भी जो आ रहे हैं उससे भी पहले ही आपको अवगत करा रहे हैं। दो हिस्से हैं नंबर्स के, या तो वायदा वाला शेयर देखिए जो नितिन जी आपको लगातार बता रहे हैं, हम भी डिस्कस करते रहते हैं, और एक कैश का शेयर भी है। नतीजे आएंगे, कमाई कराएंगे, हम कैश के सेगमेंट में कुछ ऐसे ही shares आपके सामने लेके आते हैं। पूजा त्रिपाठी हमारे साथ हैं यही shares बताने के लिए। जो हमारी बात है ना कि कोई भी चीज़ छूटेगी नहीं, सारा एक्शन आपको मिलेगा और एक गारंटी के साथ भी और एक चैलेंज के साथ भी है, तो उसको हम फिर से पूरा कर रहे हैं। हमको गर्व भी है और आपसे उम्मीद भी है कि लगातार आप इस तरह के चीज़ों को जो पसंद कर रहे हैं, हम इस पर और खरे भी उतरेंगे। पूजा बताएं, नतीजे आएंगे, कमाई कराएंगे का आज का शेयर।
जी, अगली कंपनी है इस श्रेणी में कल्पतरु पावर। ट्रांसमिशन कारोबार से जुड़ी कंपनी है और इस बार माना जा रहा है कि चौथी तिमाही के नतीजे काफी अच्छे देखने को मिल सकते हैं। बिक्री हमारा अनुमान है अठारह परसेंट की बढ़त इस बार देखी जाएगी। मार्जिन 11 परसेंट के आसपास रहने का अनुमान है, वहां पर भी करीब 18 से 20 परसेंट की ग्रोथ एक्सपेक्टेड है मार्जिन के फ्रंट पर और मुनाफे में भी करीब 24 परसेंट की ग्रोथ देखने को मिल सकती है। तीन चार फैक्टर्स है जो कि आपको वॉच करने हैं। पहला तो यह है कि कंपनी की ऑर्डर बुक्स वो काफ़ी स्ट्रांग रहने वाली है इस बार, ना कि सिर्फ घरेलू मार्केट से बल्कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार से भी कंपनी के ऑर्डर बुक से को जो योगदान है वो काफ़ी अच्छा मिलने वाला है। और इस बार वित्त वर्ष उन्नीस में ही करीब पचासी सौ करोड़ के नए ऑर्डर इनफ्लो देखे गए हैं। ऑर्डर तो मिले ही हैं लेकिन इसके साथ ही साथ एग्जीक्यूशन भी काफ़ी बेहतरीन तरीके से किया है कल्पतरु पावर के केस में, आ, तो इसका एक असर मार्जिन पर देखने को मिल सकता है। और उसके अलावा कंपनी ने कॉस्ट में कमी करने के लिए भी काफ़ी सारे कदम उठाए हैं, तो उसका असर मार्जिन पर रहेगा और एंड में हम देखेंगे कि मुनाफे में एक अच्छा सपोर्ट मिलता हुआ दिखाई देगा। वित्त वर्ष उन्नीस तो अच्छा रहेगा ही, लेकिन आने वाला साल भी कंपनी के लिए काफ़ी अच्छा बताया जा रहा है, तो कल्पतरु पावर को पर आप नजर रख सकते हैं, इसे आप अपने पोर्टफोलियो में शामिल कर सकते हैं।
ठीक है, <clears throat> अपने पोर्टफोलियो में इस को शामिल किया सकता है। अभी है पाँच सौ रुपये का भाव इसका। एक बार जरा टेक्निकल व्यू भी ले लेते हैं, क्योंकि रिजल्ट्स का तो एंगल आपने बता ही दिया पूजा, इसके लिए शुक्रिया। कुणाल जी जरा देखिए शेयर को, तो कल्पतरु पावर अभी डेढ़ परसेंट ऊपर है, पाँच सौ का भाव है।
देखिए इस चार्ट को अगर देखें तो डिम्पी इस काउंटर में हमने पिछले कई दिनों में लगातार तेजी देखी है और एक ब्रेकआउट भी चार्ट पर चार सौ अस्सी रुपए के ऊपर आया और अब मुझे लगता है कि 580 तक का इसका मोमेंटम बनता हुआ दिख रहा है। तो अगला पड़ाव जो है वो 520 रुपए के आसपास दिखता है। 520 के टारगेट से मुझे लगता है जिनके पास पोजीशन है होल्ड करें। नई खरीदारी के लिए तो मुझे लगता है कुछ देर हो गई है, लेकिन जिनके पास पुरानी खरीद है पाँच सौ, चार सौ अस्सी रुपए पर स्टॉप लॉस रखें, 520 के टारगेट से बने रहने की राय।
ठीक है, इस बीच एक और शेयर आज सुबह ही बात हो रही थी, कुणाल जी आप ही बता रहे थे जरा टीवीएस मोटर्स, टीवीएस मोटर्स अभी भी दो ढाई परसेंट ऊपर ही चल रहा है, इसमें क्या करना है, अभी बने रहना है, इसको लेके जा सकते हैं क्या?
देखिए टीवीएस मोटर के चार्ट पर देखें डिप्पी तो एक डबल बॉटम पैटर्न बना है, बिल्कुल पिक्चर परफेक्ट जैसा कि किताबों में होता है, बिल्कुल वैसा ही पैटर्न आपको इसके चार्ट पर नजर आएगा। ब्रेकआउट आया और आज सवेरे हमने इस पर खरीदारी की राय दी, हमारा पहला लक्ष्य इसमें हासिल हुआ है, लेकिन जिनके पास पोजीशन है अभी भी बने रहना चाहिए। मुझे लगता है कि 540 545 के लेवल टीवीएस मोटर में देखने को मिलेंगे, बने रहने की राय है। स्टॉप लॉस को अब थोड़ा सा चेंज करें और स्टॉप लॉस पांच सौ पांच रुपए पर रखें, होल्ड करने की राय।
ठीक है, एक बार आप इसको होल्ड भी कर सकते हैं। इस बीच कुछ एक और शेयर भी हैं जो मार्केट के अंदर मोमेंटम बनाए हुए हैं, उसमें एक रैमको सीमेंट भी है। सीमेंट वाले शेयर काफ़ी एक्शन में रहे। एक बार राजेश जी जरा रैमको सीमेंट तो देखिए, दो सवा दो परसेंट ऊपर है, सात सौ पचासी का रेट।
जी देखिए, सीमेंट पेक में रैमको सिस्टम, रैमको सीमेंट जिस तरीके से बिहेव किया है, मुझे लगता है स्टॉक में और यहाँ से अपसाइड का मोमेंटम देखने को मिलेगा। मुझे लगता है शॉर्ट टू मीडियम टर्म के लिए अगर किसी के, किसी को होल्ड करना है तो 840 तक के टारगेट भी मुझे लगता है कि देखने को मिलेंगे बहुत जल्दी। सो अभी करंट लेवल पे भी बाय किया जा सकता है, कोई थोड़ी डिप भी आती है 780, 775 की रेंज में भी आता है स्टॉक तो बाय करना चाहिए। 765 पोजिशनल स्टॉप लॉस होगा। मुझे लगता है बहुत जल्द इसमें 800, 840 तक के टारगेट देखने को मिलेंगे, तो बिल्कुल बने रहना चाहिए। स्टॉक का स्ट्रक्चर पॉजिटिव है और जिस तरीके का कंसिस्टेंट बाइंग हमने देखा है पिछले कुछ दिनों में और स्टॉक में जिस तरीके का मोमेंटम है, चार्ट स्ट्रक्चर है, वो दिखाता है कि 840 तक के टारगेट हमें पोजिशनल बेसिस पे देखने को मिलेंगे।
ठीक है, इस बीच ओपेक की एक ना एक बैठक होने वाली है। हमने आपको सुबह भी ये बात रखी थी, लेकिन उसमें कोई फैसला नहीं होगा, ना ही शायद प्रोडक्शन बढ़ाने का, ना ही घटाने का, ऐसा कोई बड़ा फैसला शायद नहीं आए। लेकिन इस बीच आप ऑयल मार्केटिंग के कुछ shares दे सकते हैं। H P C L, B P C L, ये थोड़े शेयर ऊपर आना शुरू हो गए। एच पी सी एल के अंदर थोड़ा मोमेंटम ज़्यादा है, अब एक करीब ढाई परसेंट ऊपर आ चुका है। अगर रुपए को कमज़ोर नहीं होना, इंटरनेशनल मार्केट में क्रूड को भी नहीं बढ़ाना है, तो सब कुछ क्या डाइजेस्ट हो चुका है, अभी वापस से तेज़ी से ऊपर आएंगे। एक बार Bansal ji, H P C L, B P C L दोनों के चार्ट देख लीजिए, जो ज़्यादा ठीक लग रहा है बता सकते हैं, ट्रेड लेना है तो ठीक, नहीं लेना तो वो भी बता दीजिए कि सौदा मत लो आप।
देखिए, पहले तो डिम्पी जी जो चीज़ आपने जो, जो आकलन करा है ओ एम सीज का वो बिल्कुल एकदम ठीक करा है, बिल्कुल ऐसा ही चार्ट्स पे लग रहा है, बट मैं थोड़ा सा रुकना प्रेफर करूंगा। H P C L 264 के अराउंड चल रहा है डिम्पी, यहाँ पर 265.50, दो सौ पैंसठ रुपये पचास पैसे के ऊपर निकले और वहां पर टिकता है, तब डेफिनेटली एक अच्छा कैंडिडेट बनेगा खरीदारी करने का, और तब डिम्पी सात आठ रुपए का अपमूव मुझे लगता है एच पी सी एल में देखने को मिलेगा। बी पी सी एल में डिम्पी किसी ने ले रखा है तो 356 के स्टॉप लॉस के साथ होल्ड करना चाहिए। यहाँ पर मैं थोड़ा क्लोजिंग की वेट करना चाहूंगा, 364 के ऊपर बीपीसीएल क्लोजिंग दे तब यहाँ पर खरीदारी करनी चाहिए।
ठीक है, बीपीसीएल के भी लेवल्स आपके सामने है और एचपीसीएल के। एचपीसीएल तो पैंसठ जब पार होगा तभी आप उसमें देखिएगा, उसमें ट्रेड बनेगा। लेकिन हाँ, ये नोटिस ज़रूर करें एचपीसीएल बीपीसीएल, इनकी वेटेज भी है इंडेक्स पर। अगर ये तीनों कंपनियां ही पुल बैक के अंदर दिखा देंगे तो आपको 800 के आज ऊपर क्लोजिंग भी मिल सकती है। रिलायंस के नतीजे, उससे पहले रिलायंस के अंदर भी मूवमेंट बना हुआ है, तो इसलिए सारी की सारी चीज़ें मार्केट के हिसाब से ज़रा नोट करके रखिएगा सारी।
सिद्धार्थ सडानी इस बीच हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सिद्धार्थ जी, पहले तो शुक्रिया समय देने के लिए और आपको बहुत बहुत बधाई। आपके उस कॉन्फिडेंस से, उस जलवे से हमने जो देखा उसके बाद से बाजार रुका नहीं, सबका कॉन्फिडेंस बढ़ा। जो निवेशक थोड़ा झूल रहे थे बीच में कि पता नहीं क्या फैसला लें, बाजार को बाहर आ जाए, रुक जाएं, आपके कॉन्फिडेंस से बाजार में रुके हैं और उनको आज लाइफ टाइम हाई का वो सुख भोग रहे हैं। एक और चीज़, एल एन टी की भी सलामी आपको, आज एल एन टी बहुत ज़ोरदार चला आपसे, तो जरा एल एन टी और बाजार दोनों पे दीजिए जरा रिएक्शन।
धन्यवाद Dimpy ji and thank you show पे बुलाने के लिए। बट ओवरऑल तरीके से अगर आज बाजार की बात करें तो हमें लगता है कि बाजार स्ट्रांग है, यहाँ से और स्ट्रांग रह सकता है। और सबसे इंपॉर्टेंट जो बाजार में बात रहेगी वो है मिड कैप्स। हमें लगता है कि अब जो रुझान रहेगा इलेक्शन के नतीजे आते वक्त आ, आते तक, हमें लगता है कि मिड कैप्स पे सबसे बेहतरीन रुझान रह सकता है। लार्ज कैप से भी बेहतर रुझान मिड कैप्स पे रहेगा। और साथ ही साथ जो आप एल एन टी की बात कर रहे हैं डिम्पी जी, अभी तो शुरुआत है। एल एन टी का जो 2019 का जो लक्ष्य है वो 1900 रुपए का है और हमें लगता है कि 2019 का स्टॉक ऑफ द ईयर बन सकता है। एल एन टी दमदार तेजी देगी, ये तो सिर्फ शुरुआत है, पिक्चर अभी बाकी है।
अरे वाह,
ये भाव के साथ साथ आपकी आवाज़ में जोश और दम बढ़ता है या अदरवाइज भी रहता है इसे?
नहीं अनिल जी, आपके शो में आते हैं, आपके सामने होते हैं तो जोश अपने आप आ जाता है।
क्या बात है, बिल्कुल। और आपके जोश में कहीं कमी नहीं है। आ, और मुझे तो याद भी हो गया, अठारह सौ चौरानवे रुपये
<laughs>
बिल्कुल याद है। अठारह सौ चौरानवे है ना एल एन टी का टारगेट?
बिल्कुल बिल्कुल अनिल जी।
अब तो जब तक आप रिवाइज नहीं करेंगे मेरे आने वाली जनरेशन्स को भी याद रहेगा कि अठारह सौ चौरानवे एल एन टी का टारगेट।
हो सकता है सिद्धार्थ भूल जाए एक बार, लेकिन आप नहीं भोलोगे अठारह सौ।
ना ना, बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। तो टारगेट पूरी तरह से याद है, अठारह सौ चौरानवे तक जब तक ना पहुंचे बिल्कुल बने रहे।
अरे बाप रे, बाजार को आज रुकना नहीं है, 120 अंकों की बढ़त आ गया और 11,809 पे, और अभी और कॉन्फिडेंस हमारा भर रहे हैं सिद्धार्थ सडानी, वो तो कह रहे हैं कि और अभी यहाँ से आपको चलता हुआ दिखेगा। तो मार्केट के अंदर मोमेंटम तो है और काफ़ी ज़ोरदार मोमेंटम।
इंटरेस्ट कम है।
अच्छा, एक और शेयर है आपसे पता करना था एक बार, <clears throat> जरा आईटीसी को देखिए, 203, 208, 210 की रेंज में फंसा हुआ है, ये बाहर जाएगा इससे क्या फिर अभी थोड़ा और तड़पाएगा? बाजार हाई पे आ गया, ये नहीं आया।
आप आईटीसी 308 के आसपास जो ट्रेड कर रहा है, यस मुझे लगता है जिस तरीके का ब्रेकआउट हुआ है स्टॉक थोड़ा सा ब्रीदर ले रहा है यहाँ पे, और मुझे लगता है यहाँ से स्टॉक में एक रैली और बनेगी और जो कि इसको 325 330 की रेंज में लेके जाएगी।
हाँ,
तो जिसके पास भी पोजीशन है मुझे लगता है होल्ड ही रखना चाहिए और यहाँ से अब ट्रेलिंग स्टॉप लॉस जो है वो 302 का कर लेना चाहिए। मुझे लगता है सूनर और लेटर मुझे लगता है कुछ ही दिनों में हमें 320-25 तक के टारगेट इजीली देखने को मिलेंगे आईटीसी में। और जो ब्रेकआउट हुआ और जो डेटा सजेस्ट करता है वो यही दर्शाता है कि स्टॉक में अभी बने रहना चाहिए और पोजीशन इंटैक्ट है लॉन्ग साइड की 325 के टारगेट के लिए।
ठीक है, <clears throat> 325 के टारगेट के लिए एक बार इसमें अब आप सौदा देख सकते हैं। आज आइडिया के अंदर भी वापस तेजी आई। आज सुबह सुबह खबर ही आई थी कि प्रमोटर्स इसमें कुछ हिस्सेदारी और बढ़ाना चाहते हैं। राइट्स इशू में पच्चीस हज़ार करोड़ का है, पहले वो अठारह हज़ार करोड़ लगा रहे थे, अब बीस हज़ार वो खुद लगा रहे हैं। सिद्धार्थ जी, एक बार जरा आइडिया पे भी आपके रिकमेंडेशन, आइडिया और भारती एयरटेल दोनों पे दे दीजिए, क्योंकि दोनों के राइट्स इशू हैं और दोनों के कमाल की बात है पच्चीस पच्चीस हज़ार दोनों करोड़ रख के राइट्स इशू है, तो दोनों पे आपकी राय।
देखिए डिम्पी जी, राइट इशू में दोनों में डायरेक्शनल कॉल देना पड़ेगा और डायरेक्शनल कॉल देते हुए मुझे लगता है कि आइडिया और भारती दोनों ही बेहतर आइडिया नहीं है, क्योंकि हमें लगता है कि दोनों में कॉल ड्रॉप की बहुत बड़ी समस्या है और सभी जगह है। हम मानते हैं कि टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर से अभी भी दूर रहे, अभी भी डिसरप्शन जारी है, अभी भी जियो हावी पड़ेगा इन सभी पे ले, तो ओवरऑल पर्सपेक्टिव से सर्विस प्रोवाइडर के बजाय हमें लगता है कि ऑप्टिक फाइबर साइड पे ज्यादा ध्यान देना चाहिए। जो ऑप्टिक फाइबर की लाइन बिछती है वैसी कंपनियां जैसे कि स्टरलाइट टेक्नोलॉजी।
एम सी एक्स ये आज बढ़कर कामकाज कर रहा है 800, अभी अभी इसमें एक थोड़ा वॉल्यूम भी आया, 800 के रेंज को पार करना, क्लोजिंग मिलता है, ये भी इंटरेस्टिंग हो जाएगा। एक बार कुणाल जी जरा देखिए तो एम सी एक्स 800 के ऊपर आके वॉल्यूम के साथ कर रहा है ट्रेड।
देखिए, एक मूव ज़रूर है डिम्पी, लेकिन मुझे लगता है कि 820 पर एक रेजिस्टेंस है जिसकी चर्चा हम पहले भी कर चुके हैं और कई बार आप देखिए 820 से टकराकर ये शेयर नीचे आता है, तो अभी कोई क्लियर ब्रेकआउट मुझे चार्ट पर आता हुआ दिखता नहीं है और ये स्टॉक वैसे भी बहुत वॉलेटाइल रहता है, तो मेरी राय में एक बार 820 का लेवल क्लियरली पार हो जाए तब नई खरीदारी के बारे में सोचें। इनफैक्ट जिनके पास पोजीशन है उन्हें भी 810 के आसपास मुनाफा लेना चाहिए।
इस बीच हम आपके सामने भी मुनाफे का वर्ल्ड कप भी रखने वाले हैं, तो सारे के सारे रणनीतियाँ सब कुछ आपके सामने होगी। उसमें से एक सबसे अहम रणनीति होती है, होती तो ढाई बजे है, लेकिन अनिल जी थोड़ा डाटा क्रंचिंग कर रहे थे तो इसलिए,
आज डेटा बहुत ज़्यादा है एक्चुअली, बहुत ज़्यादा है।
लेकिन अभी तैयारी पूरी सर।
हाँ, तैयारी तो है।
तो Nifty Bank Nifty का बिल्कुल फिर उससे पहले परंपरागत तरीके से हम ये देख लेते हैं कि इस समय विदेशी बाजारों में क्या हो रहा है। शुरुआत अमेरिका से होगी, अमेरिका के फ्यूचर्स क्या कर रहे हैं। कल हम छुट्टी पे जाने वाले हैं, लेकिन अमेरिकन छुट्टी पे नहीं है, कल वो कामकाज करेंगे। 116 अंकों की बढ़त है डाउ के फ्यूचर में, नैस्डैक 33 अंकों पर है, अच्छा साइन है, बेहतर साइन है। अब आते हैं जरा एशियन markets पे और यूरोपियन बाजारों पर, वहाँ की सिचुएशन क्या है। ठीक है, आज यूरोपियन बाजारों की फ्लैट ही ओपनिंग हुई थी, फ्लैट ही कामकाज कर रहे हैं अभी भी, कुछ ज़्यादा बड़ा मूव तो नहीं है। कल थोड़ा स्लाइड हो गए थे बट फिर ठीक हुआ है। अब जरा एशियन markets में हांगकांग का बाजार दिखा दीजिए, उसकी क्लोजिंग कहाँ हुई है, क्योंकि वो सुबह तो ठीक था, क्लोजिंग यस 300 पॉइंट ऊपर, जापानीज मार्केट 50 पॉइंट ऊपर, शंघाई पचहत्तर point, currency crude C two जरा ये भी दिखाएं।
क्रूड के अंदर सत्तर इकहत्तर, यस, ये यहाँ से पार नहीं करेगा जब तक ओपेक की बैठक नहीं होगी, आप इसको मान के चलिए फिलहाल तो। और इस बीच अब करेंसी की बात करते हैं, करेंसी के अंदर भी कुछ ज़्यादा बड़ा मूवमेंट नहीं है। आज अठारह पैसे की है कमजोरी, बट सिक्सटी नाइन फिफ्टी सिक्सटी की रेंज में हो सकता है क्लोजिंग होते होते कुछ सुधार आ जाए सर। सर वे करेंसी वाला एक फैक्टर ऐसा है, अदरवाइज तो और सब तो ठीक ही है या तो जस का तस है।
ठीक है, तो पहले बताएँ Nifty bank Nifty, Nifty 11,807 ये है Nifty का लेवल जिस पर अभी आप ट्रेड कर रहे हैं 11,800 के ऊपर।
Nifty से Nifty Nifty sir
बचे हुए समय के लिए 11,800 है निर्णायक लेवल, क्योंकि 28 लाख शेयर पुट में खुले हुए हैं और 38 लाख शेयर खुले हुए हैं कॉल्स में, जिसमें से 16 लाख शेयर तो इसी सीरीज़ के हैं जो कि परसों एक्सपायर होने वाली है। तो जाहिर सी बात है कि अगर आज 11,800 के ऊपर आप क्लोजिंग देते हैं तो मंदी करने वाले और ज़्यादा तनाव में होंगे और ज़्यादा उनकी तरफ से शॉर्ट कवरिंग होने की संभावना है। पहले रिस्क क्या है जब आप लाइफ टाइम हाई पर हैं, तो डिम्पी रिस्क है इस वक्त लाइफ टाइम हाई पर आपके लिए 100 पॉइंट की सिर्फ, क्योंकि जिस तरह से ये बाजार दिख रहा है ना, ये आपको 11,700 टूटने नहीं देगा। बावन लाख शेयरों का ओपन इंटरेस्ट 11,700 पर बन चुका है Nifty में।
हम्म
तो अब आपके लिए परसों की एक्सपायरी तक 11,700 बहुत मजबूत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है, जो परसों की क्लोजिंग है आपकी, माफ़ कीजिएगा कल की ग्यारह छः सौ नब्बे के आसपास की है मेरे ख्याल से क्लोजिंग, कल की क्लोजिंग ग्यारह छः सौ नब्बे मिली होगी आपको शायद, राइट। तो वो अब आपके लिए एक बड़ा सपोर्ट हो गया है ग्यारह छः सौ नब्बे, जी हाँ। तो अब आप ग्यारह छः सौ नब्बे के नीचे बंद नहीं होंगे, ये कम से कम डेटा में आपको साफ नज़र आ रहा है। तो आपको उस लिहाज से खरीदारी करनी है और दिन के लिए आपका स्टॉप लॉस जो है वो ग्यारह हज़ार सात सौ पचास का है, जहाँ पे सत्रह लाख शेयर पुट में और जुड़ा है। अब आप कितना आगे बढ़ेंगे इसके लिए मेरे पास डेटा है नहीं, क्योंकि खुला नीला आकाश है, ब्लू स्काई जोन, <laughs> ठीक है।
अच्छा। हम्म
तो जब आप लाइफ टाइम हाई पर हैं तो आपको इस वक्त लाइफ टाइम हाई पर ट्रेड करने का एक ही तरीका होता है बाजार में, और वो ये आपको अपना स्टॉप लॉस पता होना चाहिए। जो डे ट्रेडर हैं उनके लिए स्टॉप लॉस है ग्यारह हज़ार सात सौ पचास का, और जो पोजिशनल ट्रेडर हैं उनके लिए ग्यारह छः सौ नब्बे के नीचे जब तक बंद ना हो तब तक आपको तेजी में बने रहना है। ये सिंपल फॉर्मूला है। टारगेट आते रहेंगे, आगे आगे बढ़ते रहेंगे, जहां बुक करना होगा तब देखेंगे। अभी फिलहाल कोई खास ऐसा टारगेट सामने दिख नहीं रहा।
Sir bank Nifty,
bank Nifty, bank Nifty में देखिए तीस हज़ार छः सौ अड़तालीस ये वो लेवल है जो पहली अप्रैल का, April फुल के दिन बैंक Nifty ने हाई बनाया था, ठीक है। और अब तक की हाईएस्ट क्लोजिंग जो मिली है वो है तीस हज़ार चार सौ छब्बीस, ठीक है। तो आप बैंक Nifty पे आज जो बंद होंगे वो लाइफ टाइम हाई पर बंद होंगे क्लोजिंग बेसिस पर। इंट्राडे में भले आपने नहीं बनाया, इंट्राडे में आप वहां से थोड़े से दूर रहें, लेकिन लाइफ टाइम हाई पर आप बंद होंगे। बैंक Nifty बहुत मज़ेदार सिचुएशन बता रहा है डिम्पी।
हम्म।
और बैंक Nifty में एक वैसा ही मूव आने की तैयारी में है जिसके लिए आप सवाल पूछते हैं, जो आज सुबह भी पूछ रहे थे, रॉकेट कब हो जाएगा?
हम्म। कि रॉकेट हो जाएगा ये ऊपर।
रॉकेट होने की तैयारी हो रही है।
हाँ सर तीस पाँच सौ तो हो रहा है।
हाँ क्यों हो रहा है? देखो दो दो वजह से रॉकेट रॉकेट होगा और रॉकेट किस लेवल के बाद होगा वो समझिए, मजा आएगा आपको।
आप सुबह चौदह लाख वाला वो बता रहे थे ओपन इंटरेस्ट।
एग्जैक्टली आपको याद है। बैंक Nifty के तीस हज़ार पाँच सौ के कॉल पे पंद्रह लाख शेयर खुले हुए हैं, सात लाख शेयर इस सीरीज के हैं वीकली और आठ लाख शेयर मंथली। ये पंद्रह लाख शेयर रिस्क पे है आज। तीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर आप लाइफ टाइम हाई पर क्लोजिंग दे रहे हैं। तीस छः सौ पचास पार करते ही आग लगेगी, जो आपको तीस नौ सौ इकतीस हज़ार तक बैंक Nifty पे हो सकता है गुरुवार को ले जाए, परसों ही।
हम्म। हम्म। उस दिन तो वीकली एक्सपायरी भी है।
हाँ तो भयंकर, मतलब जो मजा मुझे Nifty की शॉर्ट में नहीं है वो बैंक Nifty की शॉर्ट में दिख रहा है। बैंक Nifty में शॉर्ट जबरदस्त है और बैंक Nifty में शॉर्ट्स में आग लग सकती है। Nifty में लगे ना लगे, लेकिन बैंक Nifty में आग लग सकती है। क्यों? तो आपको दो तरीके से ट्रेड करना है। पहला, अभी खरीद लीजिए बैंक Nifty तीस पाँच सौ साठ पर जो अभी चल रहा है, तीस पाँच सौ के आसपास थोड़ा और खरीदिए, आपका स्टॉप लॉस होगा तीस हज़ार चार सौ पच्चीस का, दो टुकड़ों में खरीदना है।
ओके।
तीस छः सौ पचास पहला टारगेट है और तीस छः सौ पचास के पार निकलते फिर आपके लिए जो मर्जी आए वहाँ पर आप बेचिएगा, जल्द मत, जल्दी मत कीजिएगा, फिर ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगाकर होल्ड करिएगा। कहाँ रुकेगा पता नहीं, लेकिन जगह बन रही। तो बैंक Nifty आ, आज तीस पाँच सौ के ऊपर क्लोज देता है तो जमकर खरीदारी करके जाइए।
ठीक है।
राजेश जी ठीक है ये आइडिया? तीस पाँच सौ के ऊपर की क्लोजिंग
तीस पाँच सौ के ऊपर क्लोजिंग में तीस आठ सौ पचास के टारगेट लगते
दिख रहा है ना? और ये सारे स्पॉट के लेवल्स बता रहा हूँ मैं, फ्यूचर नहीं बता रहा हूँ। बहुत तीस तीस चार सौ छब्बीस life time high closing है, उसके बहुत ऊपर बंद हो रहे हैं हम। बड़ी ताकत है, बड़ी ताकत है।
ठीक है।
और आप देखिए ना इंडिविजुअल स्टॉक जैसे इंडसइंड बैंक, कोटक, आईसीआईसीआई,
आईसीआईसीआई सबने लीडरशिप लिया, एक्सिस बैंक भी वापस लीडरशिप में है। एसबीआई नेगेटिव खबरें चल रही होंगी भले जेट के अंदर, लेकिन वो भी टूटा नहीं है। कुणाल जी, मैं इनफैक्ट आपकी वेट कर रहा था कि आप भी सवाल पूछेंगे अनिल जी से कि अब आपको तीस हज़ार पाँच सौ तो दिख रहा है, अब इसके बाद इकतीस हज़ार कब आएगा? ये आपका सवाल मैं पूछ लूँ? अगर आप पूछना चाहते तो आप भी पूछ सकते हैं।
नहीं नहीं डिम्पी जी, डिम्पी सवाल मैं ही करूंगा। मैं बिल्कुल सही समय का इंतजार कर रहा था और सही समय जैसे अभी अनिल जी ने कहा कि आज हाईएस्ट एवर क्लोज है, चार्ट पर एक ब्रेकआउट आता हुआ नजर आ रहा है, तो आज ही सवाल बनता है कि अनिल जी जो लक्ष्य मैंने कई दिनों पहले दिया था वीकली चार्ट्स देखकर इकतीस पाँच सौ का, वो लक्ष्य अनिल जी कब तक हासिल होगा, इसके बारे में आप बताएं।
हाँ। हाँ।
तीस हज़ार आठ सौ पचास, तीस हज़ार नौ सौ पहला टारगेट है जो इस हफ्ते आना चाहिए। आप छुट्टियां कम करवा देंगे यार, ये दो दिन की छुट्टी कैंसिल करवा सकते हैं, जल्दी करवा दे टारगेट, आप बोलिए।
नहीं सर, टारगेट आज ही लगा दीजिए, छुट्टी कैंसिल मत कराइए।
अनिल जी इकतीस पाँच सौ अगर आप इकतीस पाँच सौ अगर आने वाला है तो छुट्टियां कैंसिल कर देनी चाहिए।
ये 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 है स्पिरिट डिम्पी, ये ये है ना ऑन्टर, ये ये फर्क है एंटरप्रेन्योर और सैलरीड क्लास आदमी में है।
सर आज ही लगा रहे थे ना टारगेट तो।
जो कुणाल जी एंटरप्रेन्योर है, रोज काम करेंगे, रोज पैसा बनाएंगे, आप सैलरीड क्लास हैं, कितना भी करेंगे उतना ही आएगा।
इसमें मेरा भी दर्द है, ऐसा मत समझिए कि आप ही का है। <laughs> बिल्कुल। तो चलिए, लेकिन हाँ ऐसा लग बिल्कुल ये रहा स्क्रीन देख कर कि जैसे बुल्स है ना परेशान है, ये छुट्टियाँ हो रही है, टारगेट कहीं मिस ना हो जाए, आज ही सब कर लेते हैं काम, कल की छुट्टी का काम भी आज कर ले, लंबे वीकेंड का काम भी आज कर ले, और एग्जैक्टली उसी तरह से भागने को तैयार है। तो आ, बिल्कुल इकतीस पाँच सौ की तरफ बढ़ रहा है, इसमें कोई डाउट नहीं है। शायद अप्रैल के महीने में दिख जाए।
हम्म। ठीक है, एक बार इसकी वेट करते हैं। बंसल जी आप कुछ कहना चाह रहे हैं, बताएं।
देखिए डिम्पी जी, दो चीज़ें हैं। एक तो मैं कॉल देना चाहता हूं, बट कॉल देने से पहले मैं कहना चाहता हूं, अभी जैसे कुणाल जी कह रहे हैं छुट्टियां कैंसिल कर दी जाएं, तो थोड़ी देर पहले शो से पहले मैं उनको, मैंने उनके सामने प्रस्ताव रखा था
हम्म
हाँ।
कि छुट्टियों को कैंसिल करना चाहिए, एक अच्छी खासी रैली देखने को मिलेगी।
हम्म।
हम्म
तो ऑफ एयर तो अनिल जी उन्होंने मेरे प्रस्ताव को रिजेक्ट कर दिया, बोला डिम्पी जी नाराज होंगे।
हम्म
अब ऑन एयर वही चीज सामने आ रही है कि डिम्पी जी उसको अदर वे ले रहे हैं। और अनिल जी जब ये प्रस्ताव रखा तो और भी लोग मौजूद थे, तो मैंने ऑफ एयर भी कुणाल जी के सामने प्रस्ताव रखा था।
हम्म।
सर लेकिन प्रस्ताव <clears throat> ध्वनि मत से गिर गया है।
<laughs> चलिए कोई बात नहीं, थोड़ा काम ज़्यादा कर लेंगे, छुट्टी मनाने दीजिए।
तो हाँ,
और बिल्कुल एक्शन।
आपका सर, आपका मैं ट्रेड
हाँ एक मिनट राकेश जी के लिए बिल्कुल बीटीएसटी का बताइए सर।
देखिए अनिल जी, जिस तरीके से आपने अभी बैंक Nifty का विश्लेषण करा कि यहाँ पर शॉर्ट्स कवरिंग देखने को मिलेगी, शॉर्ट्स दिक्कत में है, तो अनिल जी मेरा भी स्टॉक बैंकिंग से है, आईसीआईसीआई बैंक बेहतरीन टेक्निकल रुझान है। जिस तरीके से अनिल जी अभी हमने कुछ दिन पहले Kotak Mahindra bank TCS recommend किया था, सिमिलर चार्ट पैटर्न है और यहाँ पर मुझे लगता है आठ से दस रुपए का अपमूव आईसीआईसीआई बैंक में मौजूदा स्तरों से देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर खरीदारी की राय है, चार सौ रुपए पर एक स्टॉप लॉस लगाएं, चार सौ पंद्रह पहला टारगेट, चार सौ उन्नीस दूसरा टारगेट, और इन दोनों टारगेट्स के लिए आईसीआईसीआई बैंक को खरीदने की राय रहेगी।
के तो आईसीआईसीआई बैंक का फ्यूचर खरीदिए, 407 के आसपास फ्यूचर चल रहा है, यहाँ पर कर लीजिए एंट्री और तेजी कर लीजिए। यहाँ पर 415, 419 दो दिए हैं टारगेट और खरीदारी लगातार होती दिख रही है। सुबह किरण जी भी आईसीआईसीआई बैंक बोल के गए थे, और अगर मैं सिमी जी का नाम नहीं लूंगा कि उन्होंने भी आईसीआईसीआई बैंक बोला तो आपको पता ही कि डिम्पी जी कितना नाराज होंगे, इसलिए सिमी जी ने भी आईसीआईसीआई बैंक बोला है। ठीक है डिम्पी जी?
बिल्कुल बोला था सर, बिल्कुल याद है।
हम्म, हाँ, और दूसरा कौन सा बोला था?
और इस बीच ना मैस्टेक के सर दूसरा भी मेरे को याद नहीं है।
अब याद भी होगा तो बोलेंगे नहीं कि रिलायंस बोला था, ठीक है कोई बात नहीं, लेकिन बोला था उन्होंने रिलायंस।
हाँ, बोला था रिलायंस सर।
हाँ
अच्छा सर, इस बीच ना मैस्टेक के नंबर्स आ गए, ये साढ़े छब्बीस करोड़ से बढ़कर साढ़े सत्ताईस करोड़, एक करोड़ रुपए का मुनाफा बढ़ा है पिछली बार से।
हम्म,
हाँ वैसे रहेगा साढ़े सत्ताईस करोड़ ही। पाँच रुपए का इन्होंने डिविडेंड भी दिया है, ये खबर भी है। कुणाल जी जरा देखिए तो मार्जिन भी इनके साढ़े बारह से करीब तेरह साढ़े तेरह परसेंट हुए हैं। मार्जिन ठीक, प्रॉफिट ठीक, पाँच रुपए का डिविडेंड वो भी ठीक, शेयर है तीन परसेंट ऊपर। अभी और कितना ठीक होगा ये?
देखिए डिम्पी जी, एक रेजिस्टेंस सामने नजर आती है चार सौ पचासी रुपये, जो कि आज का डे हाई है चार सौ चौरासी का। वहीं रेजिस्टेंस मान लीजिए 484 के ऊपर जब तक ये काउंटर नहीं निकलता है खरीदारी नहीं करनी चाहिए। मुझे लगता है कि शायद इन, इन नतीजों की ऑलरेडी अनुमान था बाजार को, और चार सौ चौरासी के ऊपर जब तक ना निकले खरीदारी नहीं करें। नीचे मुझे लगता है कि एक बार के लिए आपको हो सकता है चार सौ पैंसठ का दाम भी देखने को मिले, तो इन स्तरों पर मेरी खरीदारी की राय नहीं।
ठीक है, इन स्तरों पे खरीदेंगे तो नहीं, लेकिन जिन्होंने नंबर से पहले की पोजीशन बनाई और जिस तरह के नंबर्स आए हैं, एक बार अगर आप प्रॉफिट बुक करना चाहें तो कर सकते हैं।
ओके,
दो ढाई तीन परसेंट कम नहीं होता नंबर्स के बाद इस तरह का रिएक्शन आना, जिसमें काफ़ी हद तक मार्केट को आइडिया भी हो।
गोल पोस्ट बना चुके हैं चार सौ पैंसठ, चार सौ चौरासी, इसी के हाँ। बीच में इसको करना है कारोबार, कहीं नहीं जा सकता ये। लेकिन एक स्टॉक है जो कहीं कहीं जा सकता है और तेजी से जा सकता है, क्योंकि बिगुल है B T S double T का कुणाल जी के लिए। बताइए सर।
अरे जी देखिए, बाजार में चारों ओर तेजी है और हमने कई सारी खरीदारी की राय दी है। तो आशू जी का जो मंत्र है कि आमतौर पर जब भी बहुत सारी पोजीशंस बाय साइड के हों तो एक आधा शॉर्ट करना चाहिए, तो शॉर्ट करना चाहिए मौजूदा स्तरों पर रिलायंस कैपिटल को, जिसमें कि एक ब्रेकडाउन आते हुए चार्ट पर नजर आ रहा है। आज बाजार की तेजी के बावजूद ये काउंटर नए लोस बना रहा है। मुझे लगता है कि और तेज गिरावट यहां पर गहराएगी। इन स्तरों पर रिलायंस कैपिटल को शॉर्ट करें। एक सौ चौहत्तर रुपए पर 174 पर एक टाइट स्टॉप लॉस रखा जाना चाहिए। एक सौ तिरसठ रुपए का एम्बिशियस टारगेट होगा नीचे की ओर, और दूसरा टारगेट 159 का होगा। तो 163, 159 के टारगेट से शॉर्ट करें। 174 पर स्टॉप लॉस रखकर रिलायंस कैपिटल में बिकवाली कराएं।
नहीं ये ठीक है, शॉर्ट तो आपका परफेक्ट है क्योंकि चार पाँच परसेंट स्टॉक नीचे है, आठ परसेंट ओपन इंटरेस्ट भी बढ़ा हुआ है, कमज़ोर भी हो रहा है। लेकिन ये शॉर्ट के लिए आशू जी के नाम पे क्यों बिल फाड़ रहे हैं आप? मुझे ये बताइए कि आशू जी के बोलने पे ही आप शॉर्ट कर रहे हैं।
अनिल जी देखिए क्या है, जब कभी शॉर्ट करें तो शॉर्ट से संबंधित जो देवता हैं उनका स्मरण करना चाहिए, <laughs> तो उनका आशीर्वाद मिलता है और उस, उससे वो शॉर्ट जो है वो ज़्यादा सफल होता है। तो इसीलिए उनका वो, क्योंकि सरगना है मंदड़ियों के, तो उनका नाम लेना मुझे लगता है कि हमेशा फायदेमंद रहता है।
बेचारे आशू जी।
और दर्शकों को भी हिदायत है, शॉर्ट करते समय उनका नाम ले लिया।
<laughs> ओम शॉर्ट देवताय नमः।
ओम श्योर।
आशू जी के बेचारे आशू जी बदनाम ज़्यादा हो गए।
हाँ
लॉन्ग में जितना उनका नाम नहीं हुआ उतना शॉर्ट में नाम ज़्यादा हो गया।
एक्चुअली इनकी पता है ना, लॉन्ग वाली कॉल भी बहुत जोरदार चलती है।
हाँ हाँ, पीसी ज्वेलर्स इनफी भी इतना चल रहा है, वो शॉर्ट से ज़्यादा चल रहा है, लेकिन कहीं कोई क्रेडिट नहीं।
पीसी ज्वेलर्स देखी ना आप?
आशू जी हमारी हार्दिक सहानुभूति आपके साथ है, आप जहाँ कहीं भी और सुन रहे हैं हमें, बिल्कुल सुन ही रहे होंगे। अभी देखिए थोड़ी देर में रिएक्शन भी आ जाएगा उनका। लेकिन चलिए रिएक्शन आ चुका है क्रिकेट के एक्शन में, और वो है वर्ल्ड कप का। और वर्ल्ड कप के लिए इंडियन टीम की ऐलान हो चुका है नाम का, और अब हमारे जो खिलाड़ी हैं वर्ल्ड कप जीतने की पूरी कोशिश करेंगे। लेकिन हमारी टीम आपके लिए ऐसे कुछ बेहतरीन स्टॉक बताने की कोशिश कर रही है जो कि वर्ल्ड कप के हमारे खिलाड़ियों के साथ मिलते जुलते हैं और वो आपके पोर्टफोलियो का हिस्सा हो सकते हैं। तो आइए इसी सीरीज में मुनाफे का वर्ल्ड कप, आइए देखते हैं अगले स्टॉक।
बताएँ संदीप, कौन से प्लेयर्स हैं और उनसे मिलते जुलते हुए stocks कौन से हैं जो अच्छे हैं?
देखिए, आखिरी पड़ाव पे है तो अब तो टेल एंडर ही बचे हैं कि आप कह दीजिए कि जो तेज गेंदबाज होते हैं वही बचे हैं, क्योंकि सुबह से हम बल्लेबाज भी बता चुके हैं, ऑलराउंडर भी बता चुके हैं, फिरकी वाले यानी जो स्पिन गेंदबाज है वो भी बता चुके हैं।
हम्म।
अब बारी है, हाँ बिल्कुल, जो टेल एंडर टेल एंडर कह लीजिए या तो फिर जो स्टार बॉलर्स हैं उनकी आप नाम ले सकते हैं।
मोहम्मद शमी, भुवनेश्वर कुमार, यही बचे, जसप्रीत बुमराह।
उसमें पहला नाम इनफैक्ट भुवनेश्वर कुमार का ही है। इसको हम जोड़ रहे हैं जुबिलेंट फूड वर्क के साथ। देखिए, इनके पास क्षमता है दोनों तरफ गेंद को रिवर्स स्विंग कराने की, तो रिवर्स स्विंग भी कर सकते हैं। तो उस लिहाज से जुबिलेंट फूड वर्क से काफ़ी मेलजोल खाते हैं, क्योंकि ये शेयर भी दोनों तरफ तेजी से चलने में काफ़ी महारत हासिल है इसको। अभी भी खबर आई थी थोड़ी देर पहले कि इनके प्रमोटर का हिस्सा कम हुआ है मार्च तिमाही में, तो उसके ऊपर भी रिएक्शन देखने को मिला था। उसके साथ साथ देखिए, ये लाइन लेंथ के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस करते हैं, काफ़ी इकोनॉमिकल है। और ये कंपनी भी जहाँ तक बात है, हाल फिलहाल में मार्जिन के ऊपर बहुत फोकस किया है, जो घाटे वाले स्टोर्स हैं उनको बंद भी किया है, तो काफ़ी ज़्यादा लाइमलाइट में रही भी है कंपनी। और आप देखिए, इनकी वर्ल्ड कप में ये दूसरी उपस्थिति है, सेकंड टाइम ये वर्ल्ड कप खेल रहे हैं और अब भी अपनी दूसरी पारी खेल रहे हैं जुबिलेंट फूड वर्क डंकिन डोनट्स के जरिए, जो कि पिछली तिमाही में ही प्रॉफिटेबल हो चुका है अपनी गाइडेंस से पहले ही। तो ये दोनों आपस में काफ़ी मेलजोल खाते हैं। तो भुवनेश्वर कुमार या भुवी अगर आप देखें तो जुबिलेंट फूड वर्क साफ तौर पर नजर आता है। जसप्रीत बुमराह की आपने बात करी थी, ये अगर आप देखें तो नंबर वन गेंदबाज हैं अगर आप देखें ओडीआई में, वनडे इंटरनेशनल में। और इससे हमने मुथूट फाइनेंस को जोड़ा जो कि ब्रांचेस के लिहाज से गोल्ड लोन की सबसे बड़ी कंपनी है। और आपको ये भी बता दें कि ये प्रेशर सिचुएशन में बहुत अच्छी बॉलिंग करते हैं, का, काफ़ी किफ़ायती माने जाते हैं। और नोटबंदी के दौरान ये जो गोल्ड फाइनेंसिंग वाली कंपनी जिस तरह से परफॉर्म किया है ना, इन्होंने सबके मन जीते और एफ लगातार अपनी जो हिस्सेदारी दो क्वार्टर से इन कंपनी में बढ़ाते हुए दिख रहे हैं। और अब इनकी भी दूसरी पारी है, ये वर्ल्ड कप दूसरी बार खेल रहे हैं। और नोटबंदी के बाद जिस तरह से मांग इंप्रूव हो रही है, ये जो गोल्ड फाइनेंस कंपनीज हैं ये कहीं ना कहीं अब फोकस में आ रही हैं। और ये जो बॉलिंग के बादशाह हैं जसप्रीत बुमराह, उनसे काफ़ी मेलजोल खाती हुई दिख रही है। और आखिर में जो आपकी पसंद थी मोहम्मद शमी, ये देखिए तेज़ गेंदबाज तो हैं ही हैं ये, लेकिन 2019 में अगर आप देखें तो कमबैक ऑफ द ईयर के तौर पे इनको देखा जा रहा है। और इससे हम जोड़ रहे हैं इंडियाबुल हाउसिंग को, जो कि लिक्विडिटी संकट के चलते बहुत ज़्यादा पिट गया था, लेकिन उतनी ही तेज़ी से ये उभर के सामने है जितनी तेज़ मोहम्मद शमी अपनी गेंदबाजी करते हैं। आपको ये भी बता दें, रिवर्स स्विंग के ये भी बहुत स्पेशलिस्ट हैं और ये शेयर भी अगर आप देखें ऊपर से नीचे और नीचे से ऊपर जाने में बहुत सक्षम है। तो इंडियाबुल हाउसिंग इनके साथ काफ़ी मेलजोल खाता है, इनका भी ये दूसरा वर्ल्ड कप है और ये देश की दूसरी सबसे बड़ी हाउसिंग फाइनेंस कंपनी है। तो ये तीन शेयर हैं जो टेल एंडर हैं आपके सामने, वो तेजी से चलते हैं, चाहे नीचे की ओर चाहे ऊपर की ओर।
ठीक है, तो वर्ल्ड कप के खिलाड़ियों का भी आपको करेक्टर पता लग रहा है कि वो कैसे खिलाड़ी हैं, कैसे खेलते हैं, साथ ही साथ उससे जुड़े shares भी आपको मिल रहे हैं। तो ज्ञान भी और मुनाफा भी, दोनों ही चीज़ें आपके सामने हैं।
हम्म बिल्कुल, तो मुनाफे का वर्ल्ड कप आपके लिए और उनतीस मई से शुरू हो रहा है ना? तीस तीस मई से
तीस मई को पहला मुकाबला है साउथ अफ्रीका और इंग्लैंड का।
साउथ अफ्रीका और भारत का, इंग्लैंड का, ओके इंग्लैंड, हाँ वो होम पिच पर है, राइट, तो ओके।
इंग्लैंड का, इंग्लैंड, क्योंकि इंग्लैंड में ही हो रहा है ये वर्ल्ड कप।
सोलह जून को तो पता है ना आपको क्या है? याद हो गया अभी?
<laughs> बिल्कुल।
सोलह जून हिंदुस्तान पाकिस्तान का मुकाबला है।
पाकिस्तान और इंडिया का मैच।
देखना तो वही है, बाकी क्या है, बाकी तो ठीक है। हिंदुस्तान पाकिस्तान सोलह जून मैनचेस्टर में, ओल्ड ट्रैफर्ड, वहाँ पर।
सर ये आप ज़्यादा नाम मत लो, हमको इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स होने लगता है।
<laughs> हमें भी तो होता है जब बॉम्बार्डियर का पता चलता है कि ये लड़ाकू विमान नहीं पैसेंजर विमान बनाती है कंपनी। ऐसा थोड़ी हम बताते नहीं, इसका मतलब ये थोड़ी कि नहीं होता है। <laughs> नहीं नहीं, जहाँ भी जो पता हो वो बताते रहना चाहिए, वो ज़्यादा ठीक हो। हाँ, इसी में हम बताने की से याद आया कि एक और शेयर बताने वाले हैं जो मुनाफे का चुनाव, यानी कि चुनावी सीजन में चलने वाले शेयर, और वो हमेशा की तरह डिम्पी आपको बताएंगे। और पिछले तीन स्टॉक, चार स्टॉक डिम्पी के बेहद ज़बरदस्त भागे हैं।
हम्म
ग्लोबल स्प्रिट पीने वाली, प्रताप स्नैक्स खाने वाली, और उसके बाद डिक्सन टेक्नोलॉजी और ग्लोबल वेक्ट्रा जो कल बताया था, कल बीस परसेंट आज बीस परसेंट चल ही नहीं पा रहा।
हम्म सर एक डिक्सन टेक्नोलॉजी।
ये अच्छा खासा उड़ता उड़ता रुक गया, देख लीजिए बीस परसेंट पर आकर उड़ने वाली कंपनी बीस परसेंट उड़कर अब आराम करती हुई दिख रही है। तो ये है कुछ एक stocks जो बेहद एक्शन में आपको नजर आएंगे इस वक्त।
इस बीच एक और ऐसा शेयर है, एक और ऐसा शेयर है, सिद्धार्थ जी से पता कर लेते हैं।
हम्म, सीधा, हम्म, ओ
सिद्धार्थ जी जरा ब्रिटानिया को देखिए, आप एफएमसीजी कंपनीज की बात बोल रहे थे ना, अभी एक्चुअली इनके प्रोडक्ट के ऊपर सब जगह ये लिखा है कि ब्रिटानिया खाइए वर्ल्ड कप देखने जाइए। एकदम से मेरे को ध्यान आया तो मैंने शेयर देखा, ये आज एक परसेंट ऊपर भी एक रेंज को भी ब्रेकआउट कर रहा है। आप इस पर बुलिश है ब्रिटानिया पे? अभी अभी ना ये Nifty के अंदर एंटर हुआ है, इसी सीरीज के अंदर इसको Nifty का हिस्सा बनाया गया है।
देखिए रिम्पी जी, बहुत बेहतरीन कंपनी है और सबसे बड़ी बात ब्रिटानिया का जो स्पेशलिटी है वो है प्रीमियमाइजेशन। बिस्किट लाते हैं, कुकीज लाते हैं, उसमें प्रीमियमाइजेशन, इसमें वैल्यू एडिशन करते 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 इनके मार्जिन्स बेहतर होते जा रहे हैं। डेयरी सेगमेंट में वो बहुत आगे जा रहे हैं, बहुत बड़ा एक्सपेंशन है। तो ब्रिटानिया एफएमसीजी क्षेत्र में बहुत बेहतरीन कंपनी अब Nifty का समूह में है, तो बहुत अच्छी कंपनी है। अगर आपके पास होल्डिंग में हो तो पोर्टफोलियो स्टॉक है, इसमें बने रह सकते हैं। पर एफएमसीजी सेगमेंट में कोई एक कंपनी अगर मुझे आप बोलो कि चुनना है तो वो चुनेंगे हिंदुस्तान यूनिलीवर, सबसे बड़ी कंपनी एफएमसीजी की। और खाली मैं एक छोटा सा एक इक्वेशन बताना चाहूंगा अनिल जी के सामने, वो यह है कि एफएमसीजी का जो पूरे साल का जो पर कैपिटा कंजम्पशन है भारत में वो करीबन हजार रुपए का है, जबकि दूसरे इमर्जिंग कंट्रीज जैसे कि इंडोनेशिया, मलेशिया, थाईलैंड, यहाँ पे दो हजार के करीब का एफएमसीजी का कंजम्पशन रहता है और चाइना में करीबन चार हजार रुपए पर कैपिटा कंजम्पशन है। तो भारत से चाइना चार गुना आगे है। तो भारत को अभी भी एफएमसीजी के कंजम्पशन में बहुत आगे बढ़ना है और अगर इसमें अगर आगे बढ़ती है तो एफएमसीजी का दिग्गज हिंदुस्तान यूनिलीवर बाईस सौ पचास का लक्ष्य है।
हम्म, बाईस सौ पचास का लक्ष्य है, ये है आपके लिए राय। stocks ज़बरदस्त एक्शन में, हम हज़ार रुपए का ही खाते हैं साल भर में। अब ये समझ में आ गया। अभी हमें चीन के हिसाब से कितना चार हज़ार का खाना है, है ना?
सिद्धार्थ जी,
जी साहब, जी साहब,
चीन के हिसाब से चार हज़ार का और आसपास के देशों के हिसाब से डबल खाना है।
जी सर, चार हजार रुपये।
अच्छा, तो जो चाय के साथ बिस्किट लेते हैं वो आप लंच डिनर में भी शुरू कर लें। <laughs> चलिए कोई बात नहीं, कंजम्पशन बढ़ाइए तभी शेयर के दाम बढ़ेंगे, ये बात पक्की है। लेकिन आइए इस बीच एक बिगुल बीटीएसटी का आपके लिए। राजेश जी बताए सर.
अनिल जी बाय करना है Adani port future three ninety five fifty के आसपास ट्रेड कर रहा है।
Okay,
अगर देखें तो आज के सेशन में 10 परसेंट का ओपन इंटरेस्ट एडिशन देखने को मिला है। 390 के कॉल में अनवाइंडिंग देखने को मिली, जो राइटर्स थे वो बैकफुट पे जा रहे हैं। और जो मुझे लगता है यहाँ से स्टॉक का जिस तरीके का ऑप्शन चेंज डेटा देखें तो मुझे लगता है स्टॉक में 410 तक का अपसाइड का मूव देखने को मिल सकता है। तो B T S T T point of view से चार सौ चार रुपये के टारगेट के लिए बाय करना चाहिए। 391 स्टॉप लॉस होगा
391 स्टॉप लॉस है, ठीक है। और टारगेट 400 और 404 दो है ना?
और चार सौ चार रुपये का टारगेट। जी।
ओके, छोटे छोटे एकदम।
404 पहला टारगेट भी मुझे लगता है कि 404 का टारगेट भी आना चाहिए।
ओके, अदानी
फर्स्ट टारगेट अगर 404 रखेंगे तो भी आ,
हम्म चार सौ चार सौ बिल्कुल। और इस बीच एक स्टॉक जहां ओपन इंटरेस्ट आज सबसे ज़्यादा बढ़ा हुआ है वो है इंडिगो। इंडिगो देखिए भयंकर ओपन इंटरेस्ट में इजाफा इकतालीस परसेंट। और मज़े की बात यह कि स्टॉक अच्छी तेज़ी दिखाने के बाद अब नीचे आता दिख रहा है। जरा दिन का चार्ट बताइए और उसके बाद हाँ डिम्पी भी तैयार हो रहे हैं, मुनाफे का चुनाव लेकर डिम्पी पहुंच चुके हैं अपनी यहाँ की कुर्सी छोड़कर चुनाव के मैदान में। एक अच्छा शेयर आपको बताने के लिए कि इस शेयर के दम पर आप चुनावी माहौल में उतर सकते हैं। और डिम्पी बताएंगे मुनाफे का चुनाव से पहले इंडिगो एक बार मैं आपके सामने लाता, लाना चाहता हूँ। सोलह सौ नौ रुपये का हाई बनाया आज फ्यूचर्स में, सोलह सौ दस के आसपास का, और नीचे आप देखिए पंद्रह सौ अस्सी आ चुका है। और ये गिरावट थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग तब से शुरू हुई है जब से ये खबर आई है कि भाई एनसीएलटी में नहीं जाएंगे लेंडर्स, यानी कि जेट बच सकती है। तो वही वाला फ़ायदा जो तेज़ी बनी वो इसी दम पर बनी कि एक का नुकसान एक का फ़ायदा। और आज जो प्रॉफिट बुकिंग आ रही है वो भी इसी दम पर आ रही है कि अगर जेट बच जाएगी तो फिर इंडिगो को जो फ़ायदा जितना सोच रहे हैं शायद उतना हो, और ख़ासतौर से तब जब सोलह सौ के आसपास के ज़्यादातर टारगेट हासिल होते हुए दिखे हो। तो इंडिगो अगर किसी के पास पोजीशन है तो क्या करना है इस वक्त, ये बताइए। आज इंडिगो किसी ने खरीदारी बिकवाली की राय दी है क्या? नहीं, आज नहीं है, कल थी। इंडिगो बताइए राजेश जी।
मुझे लगता है अभी जिनके पास भी पोजीशन है उन्हें यहाँ से स्टॉप लॉस ट्रेल कर लेना चाहिए और स्टॉप लॉस को अब यहाँ से 1560 पे ले आना चाहिए। हालांकि स्ट्रक्चर पॉजिटिव है और जिस तरीके का ब्रेकआउट अभी हमने पिछले आ, कुछ दिनों में देखा स्टॉक में, तो मुझे लगता है कि स्टॉक और यहाँ से मोमेंटम पकड़ेगा। और जिस तरीके का ओपन इंटरेस्ट एडिशन है और बहुत ज़्यादा लिक्विडेशन अभी तक देखने को मिला, लास्ट आधे घंटे का भी हम डेटा देखें तो इतना ज़्यादा एग्रेसिव लिक्विडेशन देखने को नहीं मिला है। तो मुझे लगता है कि अभी भी लॉन्ग पोजीशन इंटैक्ट है सिस्टम में, तो 1560 का स्टॉप लॉस रख लें और मुझे लगता है 1640 तक भी ये टारगेट बन सकते हैं। सो, अभी पोजीशन लॉन्ग साइड की होल्ड रखना चाहिए।
पोजीशन होल्ड रखें लॉन्ग साइड की, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये है आपके लिए राय इस वक्त साफ तौर पर इंडिगो के फ्यूचर में बने रहें। स्टॉप लॉस क्या बताया आपने?
1560
पंद्रह सौ फ्यूचर और अभी चल रहा है पंद्रह सौ अस्सी।
160। जी अस्सी, बीस रुपये का स्टॉक।
अच्छा बीस रुपये नीचे का स्टॉक, ठीक है, बीस रुपये नीचे और है तो ठीक है, परफेक्ट। आइए अब करते हैं मुनाफे का चुनाव बिगुल के साथ। ओके, और डिम्पी हमारे साथ है। आ, तीन शानदार एक के बाद एक तगड़े स्टॉक बताने के लिए ग्लोबल स्प्रिट, जो कि ग्लोबल स्प्रिट भी पंद्रह परसेंट के आसपास दौड़ा था, उसके बाद प्रताप स्नैक्स बारह तेरह परसेंट वो भागा, और ग्लोबल वेक्टर तो ये भाग ही नहीं रहा क्योंकि ये ज़मीन पर होता ही नहीं, ये तो होता है हवा में। हेलीकॉप्टर वाली कंपनी दो दो बीस परसेंट के सर्किट लगाकर अभी भी सर्किट पर ट्रेड करता हुआ ग्लोबल वेक्ट्रा। तो आइए अब वक्त है तीसरे स्टॉक का। डिम्पी बताइए आज कौन सा शेयर चुना आपसे? उससे पहले ग्लोबल वेक्ट्रा की आपको बहुत बहुत बधाई, प्रताप स्नैक्स की बधाई और ग्लोबल स्प्रिट की बधाई। खाने पीने और उड़ने के बाद अब बचा क्या?
सर कल सीधा 24 घंटे पहले बंसल जी ने एक सवाल मेरे से पूछा था कि यूनाइटेड ब्रूअरीज चल क्यों नहीं रहा, अब तो नवरात्रि भी खत्म हो गए, तो यूनाइटेड ब्रूअरीज, हमने उनसे कहा था कि आपको मैं 24 घंटे के अंदर अंदर जवाब दे दूंगा, कोशिश होगी तो सुबह दे दूंगा, नहीं तो आपको मैं दोपहर तक तो दे दूंगा।
हम्म।
अब आप जरा बंसल जी आपके कोई डेडिकेट करते हुए शेयर है ये यूनाइटेड ब्रूअरीज लिमिटेड यूबीएल आज का हमारा शेयर है इस चुनाव से मुनाफे वाली कड़ी के अंदर। वजह बहुत साफ है, वजह सिर्फ चुनाव नहीं है बल्कि चुनाव के साथ साथ मौसम भी है, मौसम के साथ साथ लागत भी है। तो तीन बड़ी वजह हमने चुनी है, सिर्फ चुनाव नहीं है, चुनाव तो है ही, मौसम भी तो ऐसा है और साथ ही साथ लागत भी ऐसी है। तो तीनों की वजह से ये शेयर अपनी ग्रोथ आपको और बेहतर बनाते हुए दिखाएगा। अब आते हैं बियर बनाने वाली कंपनी में, दिग्गज कंपनी है, 54% इसकी होल्डिंग है बियर मार्केट के अंदर, यानी कि हर 10 बियर में से 6 बियर यूनाइटेड ब्रूअरीज से बिलोंग करती हैं। किंगफिशर का कोई भी ब्रांड किसी भी तरह का, लग्जरी से लेकर डीलक्स तक कुछ भी आप ले लीजिए, सब के सब इन्हीं के पास ही हैं। और न केवल अब ये लिकर के अंदर हैं, बल्कि कंपनी का 15 ब्रांड में से दो ब्रांड ऐसे हैं जो कि नॉन अल्कोहलिक भी हैं। नॉन अल्कोहलिक ब्रांड के अंदर इन्होंने रेडलर नाम का एक नया ब्रांड जो कि अमूमन नींबू पानी की तरह आपको दिखता है, वो लॉन्च इन्होंने किया है, जिसका बड़ा मार्केट है, अच्छी सक्सेस इनको मिली है, हाल में इन्होंने लॉन्च किया है उसको। अब कंपनी का पंद्रह प्रोडक्ट हो चुके हैं। अब इन प्रोडक्ट्स में सबसे ज्यादा अच्छी चीज है कि मार्जिन्स को मेंटेन करते हैं। और जो मैंने आपको तीन सूक्ति पहले बताई थी कि चुनाव, मौसम और लागत, उसी लागत का सबसे भरपूर हिस्सा इस बार के क्वार्टरली नंबर्स पर आपको देखने को मिलेगा। एक और चीज, 2025 तक कंपनी का अपना प्लान है कि इसको लिकर कंपनी के तौर पर सिर्फ ना जाना जाए, ना इसकी पहचान हो, बल्कि नॉन लिकर बेवरेजेस के अंदर भी करीब 10 परसेंट कंपनी अपना हिस्सेदारी बढ़ाना चाहती है। तो एक और पॉइंट है जो कि हमको बड़ा इंटरेस्टिंग लगा, हमको लगा कि ये जरूर बताना चाहिए क्योंकि आने वाले चुनावों में भी इसका काम हो जाएगा। एक और चीज, एमस्टेल नाम की एक इंटरनेशनल लिकर है, इनके पास बियर है, जो इन्होंने भारत में लॉन्च की, अच्छी सक्सेस उसको मिली है। मैं सारी चीजें आपको इसकी कंपनी के बारे में इसलिए बता रहा हूं, प्रोडक्ट तो एक ही है लेकिन ये चुनाव से सीधा सीधा सरोकार रखता है। अगर आप देखेंगे इस चुनावों में जो छापे पड़े हैं उस छापों में सिर्फ दो चीज सबसे ज्यादा पकड़ी गई, पहला कैश और दूसरा लिकर। आप इसी से इसका अंदाजा लगा लीजिए कि कैश और लिकर की इस चुनाव के अंदर इंपॉर्टेंस कितनी है, इसलिए मैं इसके प्रोडक्ट के बारे में आपको बारीकी से बता रहा हूं। दूसरा, किंगफिशर स्ट्रॉम नाम का एक इनका प्रोडक्ट है जो कि इन्होंने साउथ इंडिया में लॉन्च किया था, अब इसको नॉर्थ इंडिया में भी लॉन्च करना चाहते हैं। अभी किया नहीं है क्योंकि आने इस चुनाव के बाद दो तीन बड़े राज्य और भी हैं जो कि नॉर्थ के ही राज्य हैं, जहां पे लॉन्च करेंगे उसका बेनिफिट के लिए भी कंपनी तैयार हो सकती है। और इस साल ये अब कंपनी का मानना है कि हर साल हमारी जो ग्रोथ है वो आठ परसेंट से ज़्यादा की रहेगी। एमके का रिपोर्ट आई है, पंद्रह सौ पचास रुपये का वो टारगेट दे रहे हैं, कह रहे हैं यहाँ से भी शेयर और भी चल सकता है।
<clears throat> 1550, ओके, ये है टारगेट और यहाँ से भी चल सकता है। डे हाई के आसपास चलते चलते पहुंच चुका है, ढाई परसेंट मजबूत है, साढ़े चार परसेंट ओपन इंटरेस्ट। कुणाल जी, आपकी शंकाएं, समाधान सब कुछ हो चुका है?
अनिल जी देखिए, ये जो काउंटर है ये डिम्पी जी के जितना करीब है दिल के, और जिस, जिस तरह से अभी डिम्पी जी ने पूरा वर्णन किया है, बिल्कुल दिल से उनकी आवाज़ निकल रही थी, तो मुझे लगता है कि डेफिनेटली यूबीएल में तेज़ी देखने को मिलेगी। ब्रेकआउट भी चार्ट पर आता हुआ नजर आ रहा है। मैं और राकेश जी अभी जब डिम्पी जी बोल रहे थे इसी के चार्ट्स को मिलकर के देख रहे थे, तो ब्रेकआउट बहुत क्लियर आता हुआ दिख रहा है, और राकेश जी भी कुछ कहना चाहते हैं इस पर।
नहीं अनिल जी, बिल्कुल मैं सेटिस्फाइड हूँ और सबसे अच्छा तो जैसा अभी कुणाल जी ने बोला, बिल्कुल डिम्पी जी ने दिल से बोला और काफ़ी अच्छा इन्होंने विश्लेषण करा। और जैसे अभी थोड़े दिनों पहले डिम्पी जी फेमस हुए थे हेलीकॉप्टर की आवाज़ निकाल के, अनिल जी काफ़ी अच्छा बोला कि इस इलेक्शन में दो ही चीज़ें पकड़ी गई हैं, एक कैश और दूसरा लिकर। तो बिल्कुल एकदम परफेक्ट स्टॉक इन्होंने चुना है डिम्पी जी, डिम्पी जी ने, और काफ़ी अच्छा विश्लेषण दिया है डिम्पी जी ने।
आप और आशु मदान जी जहाँ कहीं भी हैं कान खोलकर सुन ले, हेलीकॉप्टर की आवाज़ तक ठीक है। <laughs> डिम्पी जी से आप ये उम्मीद न करें कि यूनाइटेड ब्रूरीज के प्रोडक्ट की नकल करके दिखाएं कि उसके बाद क्या हाल होता है, ऐसा वो बिल्कुल भी नहीं करेंगे।
बिल्कुल भी नहीं होगा सर।
<laughs> मैं, मैं उनके भी आप पे पहले से आपको कह दूं <laughs> तो ये गलत फहमी आप बिल्कुल न रखें।
हाँ
डिम्पी जी ये आवाज़ तक ठीक है बस, है ना?
हाँ सर, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं सर।
<laughs> बिल्कुल ठीक है।
वैसे आवाज़ वाला भी अब खत्म ही हो गया एपिसोड, वो भी दो ही बार था।
चलिए तो ये हाँ, अब भी सर्किट पे सर्किट ही चल रहा है। अब अगले इलेक्शन में देखेंगे पाँच साल बाद।
हाँ।
ओके, लेकिन ये है आज मुनाफे का चुनाव वाला शेयर जो आपको ध्यान में रखना है। एक और शेयर बड़ा इंटरेस्टिंग मुझे नजर आ रहा है आज, छोटा सा शेयर है, एक्शन बड़ा है, आपको ढूंढने में मुश्किल आएगी। जरा देखिए, Shree Digvijay cement, S H R double E Shree, और सिर्फ और सिर्फ ये BSE पर पाया जाता है, ऐसा मैं समझ रहा हूँ एक्स ग्रुप का ये शेयर है, श्री दिग्विजय सीमेंट। जरा इस पर नजर आ लिया, ये नज़र आ रहा है आपको, S H R double E. कोशिश करते हैं आपके सामने लाने की। सात परसेंट नीचे है ये शेयर, और आज इस शेयर में हुआ ये कि आज दस करोड़ से ज़्यादा शेयरों की ब्लॉक डील हुई है, और दस करोड़ से ज़्यादा शेयरों का मतलब है कि लगभग लगभग पचहत्तर परसेंट इक्विटी इस शेयर की बदल चुकी है इस कंपनी की। और एक ये ब्राज़ील की एक जो कंपनी है वो इसकी पेरेंट है, यानी कि कोई फॉरेन प्रमोटर है।
दस करोड़ से ज़्यादा शेयर इक्विटी बदली है, चौदह करोड़ के आसपास की इसकी इक्विटी है शेयरों की, और आज का वॉल्यूम देखेंगे तो चौदह करोड़ से ज़्यादा का है, साढ़े चौदह करोड़ शेयर वॉल्यूम हो चुका है। ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। चौदह करोड़ सत्ताईस लाख शेयरों का कारोबार BSE पर हो चुका है। श्री दिग्विजय सीमेंट शायद लाने में मुश्किल हो रही, लेकिन स्टॉक आठ परसेंट नीचे और वजह कि पंद्रह पैंतालीस आज के लो प्राइस के आसपास यहाँ पर डील हुई है बीस परसेंट नीचे। और उसके बाद तो अब ये देखना इंटरेस्टिंग होगा कि ये किसने ख़रीदा है, क्यों ख़रीदा है, क्योंकि मुझे ये याद है कि एक फंड है ट्रू नॉर्थ जो इनके लिए ओपन ऑफर लाया था तेईस रुपये तैंतीस पैसे में पहले, वो फंड
हम्म सत्रह रुपये सत्तर पैसे का भी चल रहा है।
सत्रह सत्तर अभी चल रहा है।
हाँ Shri Digvijay S H R double E Shri Digvijay D I G V A V I Ji A Y.
बिल्कुल Shri, हाँ hmm बिल्कुल, तो ये स्टॉक है। और ट्रू नॉर्थ जो फंड है वो शायद ये खरीदना चाहता था, उन्होंने ओपन ऑफर भी लाए थे तेईस तेईस रुपये तैंतीस पैसे में, जो जनवरी के महीने में ही आया था। आ, अगर पचहत्तर परसेंट हिस्सेदारी पूरी पूरी पचहत्तर परसेंट तो जाहिर सी बात है प्रमोटर के पास ही है, अगर उन्होंने बेची है तो फिर एक ओपन ऑफर की संभावना ज़रूर बनेगी और वो ओपन ऑफर भी फिर उसी प्राइस पर आना चाहिए जो पहले प्राइस थी तेईस रुपये तैंतीस रुपये। ये बड़ा इंटरेस्टिंग होगा। तो ये स्टॉक है जो आपको परसों के लिए ध्यान में रखना है। परसों के लिए क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि आज आपको ये देखना है कि ये खरीदारी और बिकवाली में नाम किसका आता है, क्या प्रमोटर ने बेचा और ट्रू नॉर्थ ने खरीदा है। अगर ऐसा है तो फिर ये परसों आपको पता भी चल जाएगा कि क्या एक और ओपन ऑफर डीलिस्टिंग ऑफर आ रहा है, और क्या डीलिस्टिंग ऑफर आ रहा है तो सत्रह अठारह रुपये की प्राइस के सामने तेईस रुपये प्लस में ओपन ऑफर आ रहा है। ये बड़ा इंटरेस्टिंग होगा। तो श्री दिग्विजय सीमेंट ये स्टॉक ध्यान रखिए। सिद्धार्थ जी, आप ट्रैक करते हैं बाय the way? वैसे आपके साइज, आपके स्ट्रेचर, आपके कद के हिसाब से छोटा शेयर है <laughs> लेकिन फिर भी मेरा फर्ज तो बनता है पूछ लूँ, क्योंकि एमएनसी शेयर है, मल्टीनेशनल कंपनी है।
नहीं अनिल जी, शेयर मार्केट में सारे ही शेयर हमारे कद से बड़े ही हैं, तो कद कभी कभी बड़ा नहीं रखना चाहिए। और सबसे बड़ी चीज़, ये स्टॉक को हम ट्रैक नहीं करते हैं, बट जितना मैंने पढ़ा है इसके बारे में, हमें लगता है कि इनके मार्जिन और पोर्टलैंड सीमेंट में ये कंपनी बहुत बेहतरीन काम करती है। इससे ज़्यादा डिटेल हमारे पास ये कंपनी की नहीं है, बट पहले भी पिछले हफ्ते भी जब हम मिले थे शो पे, तब मैंने कहा था कि अब मिड कैप सीमेंट कंपनियों में बहुत अच्छा रुझान रहेगा।
ये है वो स्टॉक जिसका हम जिक्र कर रहे हैं। देखिए 142 मिलियन यानी कि 14 करोड़ 20 लाख शेयर, माय गॉड, 14 करोड़ 28 लाख शेयर और इक्विटी 14 करोड़ 13 लाख शेयरों की है। तो उस समझ लीजिए पूरी की पूरी पूरी इक्विटी में 10 करोड़ कुछ शेयर तो एक ब्लॉक डील है जो प्रोमोटर की हुई होगी, जाहिर सी बात है। खरीदा किसने ये देखना होगा। तो जब प्रोमो पूरी एक तो 10 करोड़ की वही डील, लेकिन उसके अलावा भी बाकी जितनी <laughs> इक्विटी है, ऐसा कभी कभी होता होगा डिम्पी की किसी कंपनी की पूरी की पूरी इक्विटी पहले मतलब एक ही दिन में ट्रेड हो जाए।
हाँ।
आमतौर पर आईपीओ के वक्त कई बार पहले दिन बड़ा वॉल्यूम हो जाता है, जो आईपीओ ट्रेड टू ट्रेड में ना है वहाँ तो समझ में आता है, लेकिन बाकी stocks ये देखने वाली बात, इंटरेस्टिंग
इंटरेस्टिंग है। इसको बृहस्पतिवार को भी एक बार देखते हैं इसमें क्या नाम आते हैं सामने निकल के। लेकिन इस बीच ये अच्छे वॉल्यूम के साथ, रिकॉर्ड इनफैक्ट वॉल्यूम के साथ अभी ये कामकाज करते हुए सत्तर रुपये सत्तर रुपये श्री दिग्विजय सीमेंट सीमेंट से जुड़ी हुई एक कंपनी है ये। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। थोड़ी देर पहले हम एम की बात बोल रहे थे, वो तेरह चौदह रुपये ऊपर है, अभी इसमें कामकाज ठीक हो रहा है, ये बढ़कर कामकाज करते हुए दिख रहे हैं। अच्छा, एक शेयर और आपसे जानना था सिद्धार्थ, वो था मारुति। इसको लेकर क्या करना है अभी? मारुति में काफ़ी सारे लोगों की पोजीशंस भी है, अभी चौहत्तर सौ पचहत्तर सौ के आसपास आ गया, आप तो अड़सठ सौ बता के गए थे, आशु सर ने बहत्तर सौ के ऊपर बताया था। अगर इसमें एक बार प्रॉफिट बुक कर ले, बाहर आ जाए या फिर अभी बने रहना है?
देखिए डिम्पी जी, जिसी ने शॉर्ट टर्म पर्सपेक्टिव से लिया है उन्हें प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए, बट हमें लगता है कि ये स्टॉक ट्रेडिंग के लिए नहीं है, ये स्टॉक जो है निवेश के लिए है। साल में बहुत कम बार ऐसा होता है, मेरे हिसाब से 2-3 साल में कम बार ऐसा होता है कि ये स्टॉक नीचे पे आपको खरीदारी करने मिलते हैं जब न्यूज खराब होती है। छियासठ सौ में, 6600 में मारुति पे हमने खरीदारी की राय दी थी, लक्ष्य था हमारा 8500। बिल्कुल कॉन्फिडेंस और कन्विक्शन से मारुति पे बने रहे। अभी तो अच्छे न्यूज आए ही नहीं है मारुति में। मारुति के अच्छे न्यूज, सेल्स नंबर में बढ़ोतरी, सारे न्यूज 2 से 3 महीने के अंदर आपको सुनने मिलेंगे। हमें लगता है कि मारुति पे बिल्कुल बने रहना चाहिए 8500 के लक्ष्य से।
करते हैं भाई साहब, बढ़ाए जा रहे, बढ़ाए जा रहे, हज़ार रुपये तो बढ़ गया।
वहाँ से बढ़ गया और उसके बाद से देखिए अब मार्केट ने भले ही उथल पुथल दिखाई लेकिन शेयर में कुछ नहीं हुआ।
हाँ। ना ना बिल्कुल नहीं है।
और अब एक और अच्छी बात तो सिद्धार्थ ये कह रहे हैं कि अभी तो बढ़ना शुरू ही नहीं हुआ, अभी तो खबर आई नहीं, इसे पचासी सौ का भाव आ जाएगा।
हम्म अभी तो अभी तो शुरुआत है। हम्म बिल्कुल शुरुआत है। चलिए आइए, बैन से बेनिफिट आपके लिए आने वाला है और उसके साथ ही नितिन जी का पीसीआर भी वो भी आने वाला है। <clears throat> लेकिन उससे पहले कुशल हमारे साथ हैं और वो बताने वाले हैं विप्रो के रिजल्ट जो आने की तैयारी में है। कुशल बताइए कैसे रहेंगे रिजल्ट्स और बायबैक पर क्या अपडेट है?
तो विप्रो के जो रिजल्ट्स हैं वो स्टेबल रहने का अनुमान है, स्थिर रह सकते हैं। अगर आप मुनाफे को देखें तो करीब एक परसेंट की बढ़ोतरी उसमें हो सकती है। साथ साथ डॉलर आय में 1.9 परसेंट की बढ़त हो सकती है। कंपनी की जो कांस्टेंट करेंसी ग्रोथ है उसमें करीब 1.54 परसेंट का उछाल देखने को मिल सकता है। वहीं मार्जिन्स की बात करें तो उसमें थोड़ा सा दबाव आपको देखने को मिलेगा, करीब 0.4 परसेंट की गिरावट उसमें देखने को मिल सकती है, क्योंकि रुपया जो है वो मजबूत हुआ है, जिसकी वजह से ये साफ-साफ हमें मार्जिन पे जो दबाव है वो देखने को मिल सकता है। दो बड़ी इंपॉर्टेंट ट्रिगर्स होंगे कंपनी के नतीजों में। एक तो गाइडेंस जो quarter on quarter company declare करती है, करीब एक से तीन परसेंट की क्वार्टर ऑन क्वार्टर एक्सपेक्टेशंस है रेवेन्यू गाइडेंस के हिसाब से, और दूसरा बाईबैक पर अपडेट। तो हमारी जो एक्सपेक्टेशन है वो करीब बारह हज़ार करोड़ का बाईबैक कंपनी ला सकती है। अब ये डिपेंड करता है कंपनी की कितना अमाउंट लाती है, वो हमें देखना होगा।
हम्म तो ये है आपके लिए राय विप्रो के नतीजों के अनुमान पर और विप्रो का नतीजों का अनुमान आइए देख लेते हैं। पीसीआर में जो विप्रो का कॉल ऑप्शन खरीदारी करने की राय दी थी नितिन जी से पूछ भी लेते हैं और साथ ही अपडेट लेने के साथ साथ अगर कोई नई कॉल है तो वो भी देख लेते हैं। आइए देखते हैं नितिन जी का पीसीआर। नितिन जी हमारे साथ। नितिन जी, विप्रो में चल तो सब कुछ ठीक ठाक ही रहा था, लेकिन एक खबर आई जिसने गड़बड़ कर डाली और वो खबर ये थी कि कुछ कर्मचारियों को के अकाउंट में खातों में गड़बड़ी मिली है, नेटवर्क में कुछ असामान्य गतिविधियों की शिकायत आई है, खातों में गड़बड़ी की जांच शुरू हुई है और हैकिंग की जांच के लिए इंडिपेंडेंट फॉरेक्स फोरेंसिक कंपनी की मदद ली जा रही है। फिशिंग कैंपेन के कारण नेटवर्क में असामान्य गतिविधियां देखने को मिली है। यह है विप्रो से जुड़ी हुई वो खबरें जिनके बाद विप्रो का स्टॉक बेहद मजबूत होने के बाद तेजी से नीचे की तरफ लुढ़क गया, जो कि एक वक्त विप्रो दो सौ इक्यानवे, दो सौ नब्बे का जो हमारा आज के 2000 का टारगेट था वहाँ पार करके वहाँ पहुँचा भी और उसके बाद नीचे आ गया। नितिन जी, अभी क्या करना है, अपडेट दीजिए रिजल्ट आने के पहले।
ठीक है जी, एक समय में 290 की कॉल ऑप्शन जो हमने ली थी वो करीब साढ़े सात, सात सत्तर तक भी गई थी, यानी टारगेट से करीब डेढ़ दो रुपए दूर थी। तो जिस तरीके से ये न्यूज फ्लो आई उसके बाद डेटा फॉर्मेशन हुआ, उसमें ये हुआ कि 290 की कॉल ऑप्शन जिस जो कॉल ऑप्शन हमने लिए उसमें काफी राइटर्स ऐड हो गए और आज सुबह से ही उसमें बहुत जबरदस्त राइटिंग हो रही है, तो वो एक नेगेटिव डेटा है और रिजल्ट्स भी सामने है। तो मुझे लगता है फिर अब इसको इस कॉल ऑप्शन को कैरी नहीं करनी चाहिए। तीन रुपये पचास साठ पैसे का रेट है, आप एग्जिट कर जाएं क्योंकि आपने पांच रुपये तीस पैसे में दिया है, तीन रुपये साठ पैसे का रेट है, क्योंकि आज सुबह से ही कॉल राइटिंग इसमें चालू हो गई, इसका मतलब है कि दबाव अभी फिलहाल इस कॉल में देखने को मिल रहा है, तो हम इसमें कैरी करने की सलाह नहीं देंगे।
ओके, तो फिलहाल निकल जाएं इसमें से?
जी अनिल जी, इसमें से निकल जाना चाहिए। तीन रुपये पचास पैसे साठ पैसे यही सामने रेट आ रहा है।
ओके ठीक है। अच्छा, कोई नया कॉल देना चाहते हैं आप?
ठीक है जी, नए रिजल्ट एक इम्पोर्टेंट थर्सडे को है और थर्सडे को फिर हम ओपनिंग में लेंगे क्योंकि कल मार्केट भी बंद है और टाइम वैल्यू का भी डिके है, तो बेटर है कि हम थर्सडे मॉर्निंग में लें, उससे सेफ रहेगी। रिलायंस के रिजल्ट्स का हम वेट कर रहे हैं जो थर्सडे को है।
थर्सडे मॉर्निंग। अच्छा, एक हीरो मोटोकॉर्प का आपने कहा था कि ऑप्शन खरीदना चाहिए, स्टॉक डेढ़ परसेंट मजबूत है। अभी अभी खबर आई कंपनी ने बाइक के दाम भी बढ़ा दिए है, हज़ार रुपये बढ़ाया है और स्टॉक बेहद मजबूती के साथ ट्रेड करा है।
एक हज़ार रुपये।
इसमें क्या करना है?
देखिए, हीरो मोटो में डेटा अभी भी पॉजिटिव है और कॉल ऑप्शन में आपको अभी प्रॉफिट मिल रहा है, इसको आप कैरी भी कर सकते हैं। डेटा ओवरऑल पॉजिटिव है, इसमें हम बाइंग प्राइस का स्टॉप लॉस रख लेंगे और कॉल ऑप्शन को कैरी करेंगे।
ओके, तो ये है आपके लिए राय इस वक्त खरीदारी करने के लिए आज से। शुक्रिया नितिन जी आपका अपडेट देने के लिए। और नितिन जी के बाद अब आगे बढ़ते हैं, कुछ और रिजल्ट्स हमारे साथ आने हैं। उससे पहले बैन से बेनिफिट देख लिया जाए। तीन बज के सोलह मिनट पर देवांशी हमारे साथ है, बैन से बेनिफिट।
बताएँ देवांशी, कोई एग्जिट?
बिल्कुल सर, दो स्टॉक है जो यहाँ पे एग्जिट करेंगे, डीएचएफएल और वॉकहार्ट फार्मा, ये दोनों ही यहाँ पे एग्जिट कर सकते हैं।
अच्छा,
80% से हल्के से नीचे हैं तो बॉर्डर पर है, पर मोस्टली ये दोनों निकल जाएंगे बैंक से।
डीएचएफएल 178 का हाई बनाकर एक सौ बहत्तर पर चल रहा है, ये बाहर निकल सकता है। वोकहार्ट चार सौ उनसठ का हाई बनाकर चार सौ सत्तावन पर चल रहा है, ये दोनों बाहर निकलने की तैयारी में।
हम्म।
एक बार जरा मैं इस पर राय ले लूँ, अगर ये बाहर निकलने वाले ही हैं तो क्या राजेश जी इनमें कोई खरीदारी करनी चाहिए? जरा तैयार रखिए आपने चार्ट्स वगैरह देखकर कि क्या डिलीवरी खरीद के जाना चाहिए कल के लिए, क्या तेजी हो सकती है क्या डीएचएफएल और वोकहार्ट में बेंच से बाहर निकलेंगे तो? अच्छा, एंट्री की कोई चांस?
आइडिया है करीब सौ परसेंट मार्केट वाइड पोजीशन हो चुकी है, तो ये है जो बैन में जाएगा।
हम्म, अच्छा, आइडिया भी लोग ले रहे हैं, क्या बात है। साढ़े तीन परसेंट मजबूत है, सात परसेंट ओपन इंटरेस्ट, यस, वाह क्या बात है। बीस दो करोड़ शेयर जुड़े आइडिया में, दो करोड़ शेयर,
हम्म। दो करोड़ शेयर।
ऐसा क्या हो गया?
सर इसमें आज खबर आई थी ना कि इनके प्रमोटर्स जो है राइट इशू में हिस्सेदारी बढ़ा रहे हैं, हाँ अठारह से बीस हज़ार हो गया।
बीस हज़ार करोड़ डालेंगे, साढ़े अठारह हज़ार करोड़ से भी। वैसे मैं आपको बता दूं, अगर आप आइडिया के बारे में ये सोचें क्या है क्या नहीं, तो आपको पूरा का पूरा जवाब परसों आपको मिल जाएगा आइडिया में, क्योंकि आज आइडिया के टॉप मैनेजमेंट के साथ इंटरव्यू कर रही हैं हमारी एग्जीक्यूटिव एडिटर स्वाति खंडेलवाल, और हमने सारे सवाल उनको ये बोले कि भाई क्यों आप बीस हज़ार करोड़ डाल रहे हो, इससे काम हो जाएगा क्या, और कितने पैसे चाहिएंगे, ये पैसे कितने टाइम तक चलेंगे, कंपटीशन को कैसे हैंडल करोगे, राइट्स इशू के बाद क्या होगा, सारे सवाल पूछवाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो सारे के सारे जवाब आपको मिल जाएंगे। तो वोडाफोन आइडिया के टॉप मैनेजमेंट के साथ उनके एम डी सी ओ सब कुछ नए आए हैं, उनके साथ स्वाति खंडेलवाल का इंटरव्यू आप मिस मत करिएगा।
हम्म।
हम परसों आपको मार्केट आवर्स में पूरा सुनाएंगे, चलाएंगे। लेकिन हाँ, आइडिया इस वक्त जो मजबूत दिख रहा है, इस पर कुणाल जी आपको तैयारी करनी है और बतानी कि आइडिया अगर बैन में जा रहा है तो बैन में जाने के पहले तेजी या मंदी की जिनकी पोजीशन है उन्हें क्या करना है, उससे पहले डीएचएफएल और वोकहार्ट आप बताएं।
मुझे लगता है डीएचएफएल में कैश में बाय किया जा सकता है। जिस तरीके का स्ट्रक्चर है मुझे लगता है इसमें एक अपमूव यहाँ से एक्सपेक्टेड है और स्टॉक 178, 184 की रेंज में जाना चाहिए। तो 167 का स्टॉप लॉस रखना होगा कैश सेगमेंट में बाय करने के लिए डीएचएफएल में। वोक फार्मा में मुझे लगता है कि अगर कल के सेशन में ये बैन बैन से बाहर निकलता है और स्टॉक अब यहाँ से 460 का लेवल क्रॉस करता है तो फिर बाय करना चाहिए। तो मुझे लगता है वेट करना चाहिए कल के सेशन का, और अगर स्टॉक अब यहाँ से वापस 460 के ऊपर जाता है तो बिल्कुल बाय करना चाहिए। फिर मुझे लगता है कि उसमें जो टारगेट बन के आएंगे 478 से 485 तक के आएंगे। तो वोकहार्ट में वेट करना चाहिए कल का, और 460 का ब्रेकआउट मिलता है तो बाय करें, और डीएचएफएल तो आज भी बाय किया जा सकता है 167 के स्टॉप लॉस से।
ओके, तो ये है आपके लिए वोकहार्ट और डीएचएफएल पर राय। लेकिन हाँ, आइडिया ये बताइए जरा कुणाल जी।
नहीं देखिए, आइडिया के चार्ट्स को अगर देखें तो यहाँ एक डबल बॉटम पैटर्न बना है और इस डबल बॉटम पैटर्न का ब्रेकआउट सत्रह रुपए के नीचे अभी अभी होता हुआ नजर आ रहा है। तो मेरी राय में देखिए बैन में जाएगा, बावजूद उसके इसमें तेजी बनी रहेगी और इन इसमें जिनकी पोजीशंस हैं, कैश मार्केट में भी पोजीशन है तो होल्ड करना चाहिए। इन स्तरों पर मेरी खरीदारी की भी राय है और मुझे लगता है कि एक बार उन्नीस के लेवल्स आपको आइडिया में देखने को मिल सकते हैं, तो सेवनटीन का स्टॉप लॉस रखें और नाइनटीन के टारगेट से बाय करने की राय।
ठीक है। इस बीच सीमेंट कंपनीज में इंडिया सीमेंट, ये तो पहले हज़ार सौ के ऊपर आता नहीं था, अब सौ के ऊपर ऐसा टिका है कि अच्छी तरह से प्ले करता है सौ के ऊपर। अभी ऑलमोस्ट डे हाई पे ये 113 114 के आसपास क्लोजिंग दे रहा है। इसको रखें सर इंडिया सीमेंट को?
बिल्कुल, मुझे लगता है इसको होल्ड करना चाहिए।
इसका नेचर बदल गया एक्चुअली, हाँ
नेचर बदल गया, स्टॉक हायर साइड पे कंसोलिडेट हो रहा है, बहुत नैरो रेंज में कंसोलिडेट हो रहा है और 114-15 का जो लेवल है वो एक ब्रेकआउट अगर मिल गया स्टॉक को तो फिर मुझे लगता है कि 125 से 130 तक के टारगेट बनेंगे। स्टॉक में जिस तरीके का हमने पिछले कुछ दिनों में बाइंग इंटरेस्ट देखा है, सीरीज ऑन सीरीज जिस तरीके का रोल ओवर डेटा भी है, मुझे लगता है स्टॉक में एक बड़ी तेजी बनेगी 125 130 तक की, तो बिल्कुल बने रहना चाहिए। और जिसके पास भी पोजीशन है उसे अब यहाँ से स्टॉप लॉस एक सौ नौ रुपये का रखना चाहिए पोजिशनल।
ठीक है सर।
एक सौ नौ का स्टॉक।
एक शेयर आपको ध्यान है, केटी के बैंक, कर्नाटका बैंक, 104 105 का वाला शेयर वापस 110 15 हुआ।
हम्म कौन सा वाला? हम्म है ना? है ना ध्यान? क्या हुआ?
आज इसके भाव देखिए एक सौ सैंतीस,
अरे ये कब हो गया?
एक सौ सैंतीस रुपये पचास, एक सौ चालीस रुपये का हो गया। ये युग निकल जाते थे, कर्नाटका बैंक नहीं हिलता था, एक रेंज में रहता था,
हाँ 118 120 पर आकर तो वापस दम तोड़ दिया, आईसीयू में चले जाता था।
एकदम आईसीयू में चले।
हाँ फिर इसको वापस ट्रीटमेंट करा के लाते।
104 पे इसका ट्रीटमेंट होता था, फिर से शुरू।
एकदम। ये तो गजब हो गया है। ये कब हुआ है?
एक सौ सैंतीस रुपये साठ पैसे, चुपके चुपके निकलता क्या सर?
एक सौ बिना बोले चुपचाप एक सौ सैंतीस पहुँच गया। लेकिन एक और स्टॉक बड़ा चुपचाप चल रहा है, वो है डीसीबी बैंक, जो गुरुवार को नतीजे देने वाला है।
यस,
कल तो ऐसा लगा था कि रिजल्ट लीक हो गया, बहुत ही खराब है।
सैंतीस परसेंट का ऊपर इंटरेस्ट था, आप मेरे को बता रहे थे उस समय।
हाँ एग्जैक्टली। और आज ऐसा लगा कि रिजल्ट बहुत अच्छे हैं, मतलब अब अच्छे हैं खराब है तो बाद ही पता चलेगा, लेकिन पोजीशन जबरदस्त बनती हुई दिख रही है। और आरबीएल बैंक के भी नतीजे आने वाले हैं और दोनों के नतीजे आएंगे गुरुवार को ही। तो आइए नतीजे जान लेते हैं किस तरह से आने वाले हैं। हमारी बैंकिंग स्पेशलिस्ट पूजा त्रिपाठी हमारे साथ है। पूजा, पहले कौन सा बताएंगे आप? डीसीबी?
जी, डीसीबी से शुरुआती कर लेते हैं। नतीजे जो हैं वो स्टेबल ही रहेंगे क्योंकि डीसीबी बैंक और आरबीएल बैंक अगर दोनों ही बैंकों की बात करेंगे तो पिछले काफ़ी सारे क्वार्टर से एक स्टेबल ग्रोथ, एक स्थिर ग्रोथ दिखाते हुए आ रही है। डीसीबी बैंक के केस में ब्याज में जो आय आएगी उसमें 19 परसेंट की बढ़त का हम अनुमान कर रहे हैं। प्रोविजनिंग हल्की बढ़ी हुई रहेगी और मुनाफे में जो इतना ज़्यादा उछाल हमें इसलिए दिखाई दे रहा है क्योंकि जो पिछला साल था वो छोटा बेस भी था और इसके बाद जो अन्य आय होगी वहां से भी ग्रोथ अच्छी देखने को मिल रही है। इस वजह से हम देख रहे हैं कि जो मुनाफे का फिगर है वहां पर एक शानदार ग्रोथ देखी जा रही है। और ग्रॉस एनपीए का जो ट्रेंड है वो पिछले काफ़ी साल से अच्छा ही रहा है। इस बार भी ये जो आंकड़ा है ये 1.9 परसेंट के आसपास देखा जा सकता है। लेकिन एक दो चीज़ है जहां पर कि आपको नज़र रखनी है, वो ये है कि इस बार कंपनी के जो नए स्लिपेजेस हैं, नए एनपीए हैं, वो बढ़े हुए रह, रह सकते हैं। तो ये जो आंकड़ा होगा यहाँ नज़र रखनी होगी, लेकिन ओवरऑल नंबर स्टेबल ही दिखाई दे रहे हैं।
ओके, स्टेबल नंबर दिखेंगे डीसीबी बैंक और आरबीएल बैंक।
आरबीएल बैंक के केस में भी ऐसे ही कुछ नंबर्स दिखेंगे। ब्याज से जो आई है वहां पे 40 परसेंट की ग्रोथ देखने का अनुमान है और जो मुनाफा है उसमें करीब 35 परसेंट की ग्रोथ देखने का अनुमान है। लेकिन इस बार जितने भी रिटेल फोकस्ड बैंक है, अगर आप एचडीएफसी की बात कर लें, या आरबीएल बैंक की, डीसीबी बैंक की, सभी ने पिछली तिमाही में कंसर्न रेस किया था अपने एसएमई पोर्टफोलियो को लेकर, अपने रिटेल पोर्टफोलियो को लेकर। वहां पर कुछ प्रोविजनिंग उसको उनके सामने करनी पड़ सकती है और एचडीएफसी बैंक ने तो यहाँ तक कह दिया था कि नए स्लिपेजेस या इनके जो रिटेल पोर्टफोलियो है वहाँ से नए स्लिपेजेस देखने को मिल सकते हैं और ऐसी ही कुछ कमेंट्री आरबीएल बैंक की तरफ से भी आई थी। तो ये एक आंकड़ा काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा तीनों ही बैंकों के केस में, जिसमें कि देखना होगा और उसके चलते हम प्रोविजनिंग इस बार हल्की बढ़ी हुई देख सकते हैं। बाकी नंबर्स जो हैं, ग्रोथ जो है वो पिछले काफ़ी सारे क्वार्टर से जो एक चालीस परसेंट की ग्रोथ दिखाता हुआ आ रहा है आरबीएल बैंक, वो इस तिमाही भी बरकरार रहेगी और ग्रॉस एनपीए का आंकड़ा भी 1.4 परसेंट के आसपास स्टेबल ही रहेगा।
ओके, और सदाबहार पसंद है आरबीएल बैंक सिद्धार्थ जी को, कभी भी पूछिए क्या खरीदना तो बोलेंगे छोटे बैंकों में आरबीएल ही लूंगा। अभी आप लेंगे तो हैं, ये तो बराबर है सिद्धार्थ जी, लेकिन रिजल्ट के पहले आज ही या रिजल्ट के बाद गुरुवार को?
अनिल जी, बहुत बेहतरीन कंपनी है, निजी क्षेत्र में हमें लगता है कि आरबीएल बेहतरीन परफॉर्म करेगा, बट अब जब एक दिन की ही बात है तो मैं मानता हूं कि रिजल्ट आने के बाद उसके ऊपर ध्यान देना चाहिए, उसके ऊपर डिसीजन लेना चाहिए। निजी बैंकों में आरबीएल बैंक बहुत बेहतरीन है। साथ ही साथ और एक कंपनी की मैं बात करूंगा अनिल जी, हमारी सलाह सूची में नहीं है, बट वो होगा बंधन बैंक। एक खाली बात दर्शकों को तक पहुंचा दूं कि नेट इंटरेस्ट मार्जिन, जो मार्जिन कमाती है बैंक के, उसमें सबसे ज्यादा अगर किसी का मार्जिन हो वो है बंधन बैंक। करीबन साढ़े आठ नौ परसेंट का मार्जिन है। ये भी निजी क्षेत्र के बैंक में जो अभी अभी लाइसेंस मिला है, बंधन बैंक बहुत बेहतरीन फंडामेंटल कंपनी है।
ओके, तो बंधन बैंक कैश का स्टॉक है, बहुत जल्दी ये वायदा कारोबार में भी आ ही जाएगा। अब तैयारी है मेरे ख्याल से छः महीने की लिस्टिंग के बाद तो वैसे आ जाना चाहिए। अब की बार जब रिवीजन होगा वायदा कारोबार की लिस्ट का तो बंधन बैंक इसमें आने के लिए डेफिनेटली आगे खड़ा हुआ मिलेगा। लेकिन एक और स्टॉक है जहां पर भरपूर एक्शन है, चाहे वो नतीजों के लिहाज से हो या फिर और एक्शन के लिहाज से, वो है माइंड ट्री। एल एन टी की तरफ से तो ऑफर आ चुका है, एल एन टी का प्यार, एक तरफा प्यार, एक तरफा प्यार, जिसे माइंड ट्री के बोर्ड ने साफ नकार दिया।
एल का प्यार, हम्म, एक तरफा प्यार,
I am not interested, okay, don't get touchy, okay. तो अब माइंड ट्री के नतीजे तो आने वाले हैं और साथ ही इनके काउंटर ऑफर के लिए समय सीमा भी खत्म हो रही है। बाय बैक माइंड ट्री ने किया नहीं, अब नतीजे क्या होंगे वो पहले समझ लें। कुशल हमारे साथ हैं और पता नहीं बाय बैक पर भी कुछ और आ जाए तो अलग बात है, लेकिन एटलीस्ट नतीजे कैसे रहेंगे कुशल बताएं।
नतीजे मिले जुले रहने का अनुमान है। अगर आप मुनाफे को देखें तो करीब ढाई परसेंट की गिरावट उसमें देखने को मिल सकती है, क्योंकि कंपनी का जो टैक्स रेट है वो चार परसेंट बढ़ सकता है। साथ साथ अगर आप मार्जिन फ्रंट पे देखें तो उसमें करीब आधा परसेंट की गिरावट हमने देखने को मिल सकती है, क्योंकि रुपया जो है वो मजबूत हुआ है, जो एक कॉमन रीज़न है। बाकी सारी IT companies में भी मार्जिन का जो दबाव आता हुआ दिख रहा है उसकी वजह से। पर डॉलर आए फ्रंट पे कंपनी की करीब 3.2 परसेंट बढ़त हो सकती है। कांस्टेंट करेंसी टर्म्स में अब देखिए करीब 2.7 परसेंट की बढ़त दर्ज कर सकता है। अब इंपॉर्टेंट यह होगा कि L and T take over जो माइंड ट्री का कर रहा है उसमें ग्राहक जो है, ऐसा बात था कि ग्राहक जो है वो शिफ्ट हो सकते हैं इस चीज़ को देखते हुए। अब टॉप टेन अकाउंट जो है कंपनी की वो 44 परसेंट कॉन्ट्रीब्यूट करते हैं उनकी आय में। अब मैनेजमेंट की उन ग्राहकों पर क्या कमेंट्री रहेगी वो देखना इंपॉर्टेंट होगा।
ओके, तो ये है आपके लिए माइंड ट्री पर आए। कुणाल जी बताएँ माइंड ट्री नतीजों के पहले कैसे ट्रेड करना है इसे?
अनिल जी, माइंडट्री बिल्कुल एक सीमित दायरे में कारोबार कर रहा है। इस काउंटर ने एक ब्रेकआउट दिया था नौ सौ पचपन रुपए के ऊपर। उसके बाद पिछले कई दिनों से लगभग एक सप्ताह से हम देख रहे हैं स्टॉक बहुत ही सीमित दायरे में काम कर रहा है। मुझे लगता है कि नतीजों के बाद इसमें एक बड़ा मोमेंटम बनेगा, एक तरफा बड़ा एक्शन आने की संभावना है और मेरी उम्मीद यह है कि इसमें ऊपर के लेवल्स आते हुए दिखेंगे। तो यहाँ पर एक थोड़ा सा अगर रिस्क लेने की क्षमता हो तो इन स्तरों पर बाय करना चाहिए। 955 पर एक स्टॉप लॉस रखें, ऊपर मुझे लगता है कि नौ सौ पचासी, नौ सौ नब्बे के लेवल्स देखने को मिल सकते
नौ सौ पचासी नौ सौ नब्बे के टारगेट के लिए माइंड ट्री में करनी है खरीदारी। आपको रिजल्ट के पहले भी और रिजल्ट के बाद भी तेजी बनने की पूरी पूरी संभावनाएं आपको नजर आएंगी। इसमें stocks जबरदस्त एक्शन में आपको दिख रहे हैं एक के बाद एक है। जेट लाइए एक बार फिर से आपके सामने।
हाँ, मैं जेट की बात बोलने वाला था कि जेट वापस से रिकवर कर रहा है।
हम्म, बता बता हम्म,
दो सौ तरतालीस इसका आ चुका है कैश का लेवल और अभी ये वापस से मूवमेंट दिखाना शुरू कर रहा है।
करेक्ट,
कोई बड़ी बात नहीं सर, छुट्टी वाले दिन कल मार्केट नहीं होगा रिएक्शन देने के लिए, लेकिन कोई अच्छी खबर ही आ जाए,
संभव है। फ्यूचर कैश दोनों साथ में दिखाया करें, जब भी जेट का नाम आए दोनों साथ में देखना ठीक रहता है, क्योंकि सात परसेंट कैश में कमज़ोर है, पंद्रह सोलह रुपये नीचे शायद चलता हुआ दिखेगा आपको फ्यूचर्स में।
हम्म।
फ्यूचर्स भी जेट एक बार आपके सामने रख देते हैं तो आपको अंदाज़ा लगेगा। दो सौ पच्चीस, जी हाँ, और यहाँ पर भी पाँच परसेंट कमज़ोर है, ये है। बैन से बाहर कब निकलेगा, बस यही सवाल।
इस बीच हाँ, आप मदरसन सुमी की बात बोल रहे थे सुबह सुबह वॉक्सवैगन, तो अभी वो दिन के ऊपरी स्तरों पर कर रहा है क्लोज।
जी जी, आज यहाँ
जल्दी से कुणाल बता दीजिए, अब सबको लेके जाना है कि छोड़ जाए, प्रॉफिट बुक करके बाहर आ जाए?
हैं। देखिए, मुझे लगता है कि जिस तरह का स्ट्रक्चर यहाँ पर है, डीपी मदरसन सुमी में हमने एक तेजी देखी, एक ब्रेकआउट भी आया और आज सवेरे भी हम चर्चा कर रहे थे। 155 का स्टॉप लॉस रखकर मुझे लगता है अभी भी होल्ड करना चाहिए। एक बार के लिए यहाँ पर एक सौ बासठ तिरसठ के लेवल्स देखने को मिलेंगे। 155 का स्टॉप लॉस रखकर होल्ड करने के राय।
ठीक है, एक बार आप इसको होल्ड भी कर सकते हैं। एक मिनट है मार्केट बंद होने में, लेकिन आज का मार्केट का मूव बड़ा स्ट्रॉन्ग रहा। 104 अंकों की बढ़त के साथ Nifty ग्यारह हज़ार सात सौ चौरानवे अभी का भाव है, इसी पे शायद बंद भी होगा, लेकिन 800 के बेहद करीब है। आज जो चलने वाले shares थे वो बैंकिंग थे सर।
क्लोजिंग तो शानदार बैंक Nifty की है, इसमें कोई डाउट नहीं, bank Nifty life time high पर बंद हो रहा। हाँ, Nifty भी हो रहा है, ऐसा नहीं Nifty नहीं हो रहा। ग्यारह सात सौ अड़तीस के ऊपर पहली बार अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार अठारह के बाद की क्लोजिंग जो है वो बहुत ही बेहतरीन है। कभी कभी है ना, अगर आपको सही में डेट याद ना हो तब भी बहुत कॉन्फिडेंस से बोलिए। <laughs> वैसे मुझे तो याद है, मैं बता रहा हूँ आपको, फॉर्मूला बता रहा हूँ।
ये सही है।
<laughs>
सुबह वो अच्छी ट्रिक आपने बताई थी आईपीओ को चुनने की, कर्मचारी वाला कोटा जरूर चेक करो, वो हमेशा याद रहेगा।
क्यों है ना, हाँ, तो ये ये तो क्या है, ये आ, मतलब कुछ कुछ ऐसी चीज़ें जो आप ज़िंदगी में अनुभव से ही सीखते हैं है ना? इसके लिए मतलब है ना बहुत लंबी उम्र जीनी पड़ती है। <laughs> उसके बाद ही कुछ चीज़ें समझ में आती है उनमें से एक ये भी है। तो कॉन्फिडेंस से बोले 28 अगस्त 2018 जाकर चेक कर ले गूगल पे। हाँ उस दिन 11,738 का life time high closing basis पर था Nifty का जिसे आज हमने पार करके नया लाइफ टाइम हाई बनाया। और बाकी ऐसा मत समझिए सारे डेटा मेरे पास होते हैं मेरे पास पूरा कागज़ रहता है कब कब क्या क्या बनाया है।
हम्म।
अब वो अलग बात है कि याद हो जाता है इसलिए अलग बात है। चलिए आज ऐतिहासिक दिन है भारतीय बाजारों के लिए। क्यों? क्योंकि हमने दो बेहतरीन क्लोजिंग देखी है Nifty और Sensex पे। अब तक के सबसे उच्चतम स्तरों पर जाकर हम हो रहे हैं बंद। Sensex में तीस हज़ार दो सौ तिरानवे का लेवल है प्रोविजनल बेसिस पर, जहां पर आज भारतीय बाजारों ने दी है क्लोजिंग। तो बेहतरीन तेजी के साथ बंद होते हुए दिख रहे हैं। पहले आपको एक बार प्रोविजनल क्लोजिंग बता दूं, सेंचुरी मार्कर बंद होता हुआ है Nifty 104 अंक ऊपर ग्यारह सात सौ पचानवे पर, और उसके बाद बैंक Nifty बंद हुआ है चार सौ सत्तावन अंक ऊपर तीस हज़ार पाँच सौ इकसठ पर, और तीन सौ सतासी अंक ऊपर हुआ है Sensex में। इनको थोड़ा सा सेटल होने रहते हैं एकदम कि किस लेवल पर फाइनल क्लोजिंग आएगी, उसके बाद मैं आपको ऐतिहासिक स्तर बता दूंगा। लेकिन उससे पहले चुनावी समर में कौन मारेगा बाजी, लोकतंत्र के महापर्व में क्या है देश का मूड, देखिए चुनाव पर सबसे बड़ा शो चुनाव India का, सोमवार से लेकर शुक्रवार हर रोज शाम चार बजकर छप्पन मिनट यानी कि राउंड फिगर में पाँच बजे चुनाव India का। इसमें आज हम बात करेंगे दूसरे चरण के मतदान में किन किन बड़े दिग्गजों की किस्मत है दाव पर, और दूसरे चरण के चुनाव से ठीक पहले क्या संकेत मिल रहे हैं, ये आज शाम को पाँच बजे आपको पता चलेगा। लेकिन अर्श से फर्श पर जेट की उड़ान, किराया बढ़ने से यात्री भी परेशान, पायलट कर्मचारियों की आफत में है जान, जेट को बचाने का क्या हो प्लान, ये है आज शाम छह बजे हम इसी पर करेंगे बातचीत। आपकी खबर आपका फायदा में। देखिए जेट जमीन पर, आफत आसमान पर, ये है आज आज शाम का खास शो जेट को लेकर, जहां पर यात्रियों से लेकर कर्मचारियों से लेकर देनदारों से लेकर लेनदारों से लेकर हर एक परेशान है।
सबका व्यू आएगा, सबका व्यू आएगा इसी शो में।
हुँ? सबका व्यू आएगा। तो ये एकदम बेहतरीन शो मिस मत करिएगा। एक्शन में चुनाव आयोग, अब नहीं चलेंगे बिगड़े बोल, सुन लो आयोग का ये फरमान, जुबान फिसली तो लगेगी लगाम, खामोश।
हम्म।
आह क्या बात है मत ये जबरदस्त टाइटल बनाया, खामोश। तो ये है चुनाव आयोग का फरमान। आज आज शाम, आज रात देश की बात में रात को आठ बजे जिस तरह से नेताओं के बॉल बिगड़ते हुए दिख रहे हैं, चुनाव आयोग है फरमान पकड़ाता हुआ। विशुद्ध राजनीतिक चर्चा। और इस वक्त देखिए, भले आपको राजनीति से कितना भी प्यार हो या कितनी भी दूरियां, लेकिन चुनाव के वक्त तो राजनीति देखनी बनती है।
हम्म। और भारत का में जब सबसे बड़ा लोकतंत्र में चुनाव हो रहा हो,
राजनीति और राजनेताओं को समझना हो तो इससे बढ़िया वक्त मिलेगा नहीं आपको।
इससे वक्त नहीं मिलेगा।
पांच सालों में एक बार आता है, मिस मत करिए। मैं भी करता हूँ, मैं भी देखता हूँ, बिल्कुल ये तो देखना बनता है।
हाँ।
देखिए, दिमाग में मत लीजिए, दिल पर मत लीजिए, हाँ। देखकर भूल जाइए। ये है आपके लिए। लेकिन न भूलने वाले क्षण हमें आज मिले हैं Nifty पर।
वो है 11,810। अब है ये नया लाइफ टाइम हाई, 11,811 के पार निकलने के बाद हम बनाएँगे नया रिकॉर्ड और क्लोजिंग बेसिस पर 11787, 11,787 ये है record life time high. Nifty bank <coughs> हमने लाइफ टाइम हाई दिन के दौरान तो नहीं बनाया क्योंकि पहली अप्रैल को जो तीस छह सौ अड़तालीस था उसे पार करने में थोड़ी देरी है, लेकिन तीस पाँच सौ इकतीस जो आज आपको दिख रहा है वो है अपने आप में एक life time high closing basis पर। तीस चार सौ छब्बीस के ऊपर का लाइफ टाइम हाई क्लोजिंग हमने पहली बार देखा है बैंक Nifty में उनतीस मार्च के बाद, तो ये नया रिकॉर्ड है। Sensex देखिए, पहली बार Sensex नए रिकॉर्ड पर अब इस बार बड़ी मजबूती के साथ बंद हुआ है। पहला रिकॉर्ड था Sensex का दिन के दौरान हाई बनाने का, वो था उनचालीस हज़ार दो सौ सत्तर का तीन अप्रैल को। आज हमने उससे पार किया उनचालीस हज़ार तीन सौ चौंसठ। अब उनचालीस हज़ार तीन सौ पैंसठ होने पर नया रिकॉर्ड बनेगा, लेकिन हाई बेसिस पर भी उनचालीस हज़ार छप्पन के हाई को हमने बड़े मार्जिन से पार किया। आज का जो हाई है, आज का जो क्लोजिंग है उनचालीस हज़ार दो सौ पचहत्तर का, ये भी Sensex का लाइफ टाइम हाई पर हम जाकर बंद होते हुए दिख रहे हैं। तो क्लोजिंग बेसिस पर Nifty, Sensex और बैंक Nifty तीनों ने लाइफ टाइम हाई आज बनाया है। कल की छुट्टी के ठीक पहले बाजार है बेहद मजबूत। और आज ये सब शो के साथ साथ एक चीज़ और कहना चाहता हूँ, मेरा मन पसंदीदा शो वो मत मिस करिएगा, और वो है रात को नौ बजे। मुझे ये शो सबसे ज़्यादा पसंद आ रहा है, मतलब ये चुनाव चालीसा, ये बड़ा तगड़ा शो है।
चुनाव चालीसा ज़बरदस्त सोशल मीडिया पे भी बहुत अच्छा रिस्पांस मिल रहा है इसका।
हाँ, ये शो गजब का है। मतलब मैं अगर दिन भर कुछ ना करूँ और चुनाव चालीसा देख लूँ, मुझे सब पता चल जाता है कि आज पूरे देश में दिन भर चुनाव से लेकर क्या हुआ, और न सिर्फ आज बल्कि कल क्या होने वाला है वो भी मुझे पता चल जाता है।
हाँ। हाँ कल।
तो मेरा सबसे फेवरेट शाम का शो अगर कोई है तो चुनाव चालीसा है।
चुनाव चालीस है।
हाँ, तो ये बहुत ही बेहतरीन शो है, ये हर रोज़ मिस मत करिएगा रात को नौ बजे, जहाँ पर आपको चुनाव से रिलेटेड एक एक खबर, सिर्फ और सिर्फ खबर, कोई हल्ला गुल्ला नहीं,
ये इंटरेस्टिंग है।
कुछ नहीं।
गाली गलौज, चिल्लम चिल्ली, ऐसा कुछ नहीं, शांत एकदम खबरें और सिर्फ खबरें, जो हुआ है वो फैक्ट्स के साथ, बस ओनली न्यूज़, और बहुत ही सही तरीके से जो चुनाव से रिलेटेड आप हर एक चीज़ देखना, सुनना, जानना, समझना चाहते हैं। आइए विदा लेंगे हमारे सभी एक्सपर्ट से। छुट्टी एंजॉय कीजिए, पीवीआर में मूवी देखिए। Bansal ji all the best, और कुणाल जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, सिद्धार्थ जी बहुत बहुत धन्यवाद वक्त निकालने के लिए, और राजेश जी का भी शुक्रिया अदा करेंगे, हमारे स्टूडियो में आज आए हैं और हमारे साथ जुड़े हैं।